हाँ कैसे हो आज क्या करने वाले हो पार्टी अच्छा फिर 20 जून से 29 जून तक क्या करने वाले हो पार्टी अच्छा का है क्योंकि पढ़ाई नहीं करी थी सार और रिविजन तो बिल्कुल भी नहीं किया था तो इसलिए पेपर में जाके पाटी ही करेंगे न तो जिस जिसको फोड़ना है और मचाना है अब अगले पाच्छे घंटे तक एकदम फोकस होकर पढ़ाई करते हैं ठीक है ये सारी चीजों में दिमाग नहीं लगाते हैं इदर दर की में तो चलिए अपना फोकस बढ़ाईए और पहले इस बात का जवाब हमको दें कि हाउज दा जोश भाई साब जोश कैसा है आप सबका आज फील में हो की नहीं हो कि सर आज आप जो है वन फोर्थ केमिस्ट्री कराने वाले हो सौ में से पच्छिस नमबर आज हमारे पक्के होने वाले हैं पच्छिस नमबर बोले तो पाच से छे हज़ार रैंक का फरक पढ़ सकता है नहीं नहीं सर फोड देंगे बिलकुल कितने दिन बाद देखा आपको मैंने भी या रव्यू सोमच आप लोग का प्यारी इतना है यार बार बार खीच के लिए आता है एकदम सूपर हाय जोश है तगड़ा जोश है मज़ेदार जोश है चल तो कौन कौन केमिस्ट्री में 80 प्लस मार्क्स लेकर आने वाला है चैट में लिख दो मैं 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 सब बकरी बन जाओ मैं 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 सर केमिस्ट्री में 80 प्लस लेकर आएंगे चाहे जो हो जाए क्योंकि सेलेक्शन किस से होता है केमिस्ट्री से ही होता है love you sir love you too you are the best thank you आप सब भी बहुत best हो पतीक सर best teacher है thank you so much बड़े यार best teacher तो सारा answer ही है और इनके सर ही है हम कुछ नहीं है भीया जो भी है इन गुरूजियों के गारण है ठीक है मैं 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 देखो कितनी बक्रिया है या चैट में बहुत सारी ठीक है तो यार देखो बहुत जल्दी जल्दी आराम आराम से रिविजन करने वाले हैं आज ठीक है तो रेडी है शुरू करें बोलो सारे लोग रेडी लेट्स गो खाना अना खा के आ गए पानी बानी पी के आ गए नोट्स कॉपी लेकर साथ में बैटे हो साथ साथ में सारी चीज़े लिखते जाएंगे जो जो मैं बोलूँगा क्योंकि अगर लिखेंगे नहीं तो दिमाग में छपेगी नहीं ठीक है मजो आगयो मेर को भी बहुत मज़ा आ रहा है तो देखो अभी हमारे एक्जाम में करीब करीब 13 से 14 दिन बाकी है mostly, almost कुछ लोगों के थोड़े ज़्यादा बाकी है जिनका पेपर लेट होगा पिछले इतने सालों के experience से बता रहा हूँ आपको ये last का एकदम जो revision होता है और खुद के 2012 के experience से जब मैंने IT Bombay crack क्या था तब से भी बता रहा हूँ ये last का एकदम end moment जो revision होता है this can make or break your rank आप इससे 90 percentile से 97, 98 percentile तक भी जा सकते हो और 99 percentile से गिरके 95, 96 percentile पे भी आ सकते हो ठीक है तो अगर अगर आप आगे तक जाओगे 99 पार करोगे जो इसमार हम करके मानेंगे तो उसके लिए ये वाला time बहुत important है ठीक है तो यार चलो आज हम बात करने वाले हैं chemistry की और chemistry एक बहुत ही selfish subject है सर selfish कई से है बताता हूँ मैं सर exception बहुत होते है इसलिए नई chemistry इसलिए selfish subject है क्यूंकि वो आपसे बोलती है पहले तुम मुझे प्यार करो तब बदले में मैं तुम्हें प्यार करूंगी तो आप मेंसे जितने बच्चे हैं आप मेंसे जितने बच्चे एक बच्चवल है मेरे 20 आते हैं 80 प्लस जाना चाहते हो तो सबसे पहले chemistry को I love you बोलना पड़ेगा 14 February को random कन्याओं को और कन्याए random कन्यों को अदम लड़कों को तो बोल देते हैं जिनसे हमारा कुछ होना जाना नहीं है पर ये जो हमारा selection करवाएगा इससे आपको बोलना पड़ेगा कि I love chemistry और पूरे दिल से सर ये क्या कर रहे हो आप शारुक खान क्यों बन गए हो है न ऐसा नहीं पर पूरे मन से पूरे दिल से बोलना पड़ेगा I L C एक बच्चा ओला टाइम वेस्ट मत करो अभी बताऊंगा ये stance अगर हमने नहीं लिया न उससे टाइम वेस्ट होगा ठीक है हर साल बच्चे ये ही बोलते हैं पर जो बच्चे दिल से मेरे साथ बोलते हैं उनका score improve होता है ठीक है तो सबसे पहले हमारी शुरुवात हम हमेशा ऐसे ही करेंगे कि हम chemistry से बहुत प्यार करते हैं I love chemistry ठीक है मैं प्यार करूं छूं ठीक है प्यार करूं छूं बहुत प्यार करूं छूं मनमान भयंकरवाला chemistry is our all time महबबत चलो अब chemistry पढ़ने की best technique यहाँ पर जितने बच्चे मेरे को सुन रहे हैं जो सुनते आए हैं उनको पता है कि chemistry पढ़ने की best technique होती है S.D.Y चैट में लिखके हम क्या बताएंगे chemistry पढ़ने की best technique S.D.Y आपको सिर्फ यही एक्जाम नहीं देना इसके बाद वाला अग्जाम भी देना है एडवांस का एक्जाम भी देना है तो हम आज के revision session में भी बहुत सारी चीज़े समझ रहे होंगे मैं सिर्फ आपको यहाँ पर formula नहीं बताने वाला हूँ जो important theory है उनके पीछे के logic बताने वाला हूँ दो साल से जो रठके chemistry पढ़ रहे हो उससे better एक तरीका बताने वाला हूँ तो यहार सबसे बहले S.D.Y.S.D.Y.S.D.Y.S.D.Y.S.D.Y.S.D.Y. करेंगे फिर हम देखेंगे हम देखेंगे और फिर हम याद करेंगे end में याद तो करना पड़ेगा क्योंकि questions हमको जल्दी करने थीक है तो यार पहली बात तो मैं पूरी टीम को इसरल की इस platform से बहुत thank you बूलना चाहूँगा ऐसे यार उतना मौका नहीं मिलता है बट पूरे दिल से कि बच्चों तक हम सब एकदम last तक खड़े हैं बहुत effort जाता है बहुत resources जाते हैं बट ये यार ये पागलबंती वाला वादा है जब तक तुम्हारे exam नहीं हो जाते और उसके बाद भी हम खड़े हैं जुकेंगे नहीं चाहे जो हो जाए अब तुम्हें भी दाड़ी छोटी हो गई है उतनी feel नहीं आती बट हाँ जुकेंगे नहीं तो यार हम आपके साथ end तक हैं चाहे ये जही means हो चाहे अगला हो चाहे उसका अगला हो तो यार मैं शुरुआत करने से पहले आपको सारान सर नहीं बताया होगा एनके सर नहीं बताया होगा मैं इस चीज को थोड़ा सा और एक सेंस में बताता हूँ जिससे आपको confidence जागेगा देखो यार वो सारे बच्चे जो अभी जिन्होंने पढ़ाई करी जेडवांस लेवल की बट उन्हें बार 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 ये लग रहा है कि हम चीजों को भूल रहे हैं आप में से ये बच्चों को पूछना चाहिए कि सर आप ये SMR end में क्यों चलाते हो सूपर मेगा रिविजन सिरीज से इतने हजारों की संख्या में बच्चे NIT, IIT कैसे जाते हैं लास्ट मुमेंट पे नर्वसनेस के कारण भूलने में बहुत आता है उस लास्ट मुमेंट के भूलने को रोकने के लिए हम SMR चलाते हैं जई मेंस पेपर का अगर मैं की बात करूँ तो ये 50-60% वाला इजी वाला पार्ट और 25-30% मीडियम वाला पार्ट ये एक थियोरी और फॉर्मुला याद है तो उसके कॉम्मिनेशन से इसमें सवाल आते हैं तो अगर आपको थियोरी क्लियर है बेसिक बेसिक लेविल पे फॉर्मुला याद है तो आप पार कर जाओगे आपका जेई मेंस का हर्डल ये 15-20% टफ वालों को मैं छोडता हूँ आपके 220 नमबर आते ना जेई मेंस में आप 99.5% पार पहुँच जाओगे इसी लिए इस SMR इस सूपर से भी उपर वाला इंपॉर्टेंट थीक है पका आगे चलें तो यार अगर कुछ बच्चे यां से 11th to 12th मूविंग है उनके लिए भी ये सेशन बहुत तगड़े लेवल पे इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सब ने अगर आज ढंग से सुन ली आना तो आप सब मचा दोगे ठीक है तो यार साथ में बहुत सारे surprises भी है हम आपके daily test भी ले रहे हैं सिर्फ revision करवाके आपको नहीं छोड़ रहे description में link मिल जाएगा e-sarlal की app में daily test होते हैं और बच्चों को test देने के लिए motivate करने के लिए उनका होसला अवजाई करने के लिए सारा अंसर, NK सर बागी सब टीम ने plan करके आपके लिए बहुत सारे scholarships plan करी है prizes plan करे हैं तो जो आज test हुआ था उसमें top किया है सेफुद्दीन नगरी वाला ने यह हमारे e-sarlalight है प्यारे से बच्चे second rank भी आई है इसरलाइट की मोहित की third rank आई है करन की ठीक है तो यार यह तीन बच्चे है जिन्होंने top 3 मिलाया है उसके बाद fourth rank आई है कलपना की और fifth rank आई है अमन की ठीक है तो these are our toppers और जिनकी नहीं भी आई है जिन्होंने test पर attempt किया आप सब एक दिन यहाँ पर आओगे loser कौन है जो test नहीं दे रहा loser कौन है जो सवाल नहीं कर रहा जिसको ऐसा लग रहा है पांच घंटे गद्दे पे बैठके है movie की तरह ASMR देख ली तो मेरा हो जाएगा वो पागल है हमको pen चलाना पड़ेगा test देने पड़ेंगे practice करनी पड़ेगी combined effort करना पड़ेगा तब जाके हमारा होगा वरना हमारा नहीं होगा ठीक है clear है चले आगे let's go let's go let's go forward है ना तो यह हमारे 5 बच्चे है तो यार टॉप 3 वालो को mission IT course हम दे रहे है 4th 5th वालो को J.E.Mean Plus Advanced Guided Revision Test Series आप लोगों को मिल रही है देखो जो भी आज है Israel आप सब के कारण है आप सब इतना प्यार देते हो मज़ा आ जाता है यार life बन जाती है सही बता रहा हूँ कल एक बच्चे का call आया उसने बोला sir मेरा इतना बढ़िया 10th हो गया आपके चक्कर में मज़ा आ गया sir thank you so much यार वो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा achievement था मज़ा feel आ जाती है तो आगे चलते हैं तो यार पूरी SMR में आपको कौन-कौन सी faculties पढ़ा रही है सारांसर पढ़ा रहे होंगे इंडिया की highest rank faculty physics जो दिवाना बना रहती है यार एक बार चैट में सारांसर O.P कर देते हैं यार अपन ठीक है एक बार सारांसर देख रहे होंगे मुझे पक्का पता है उनको मज़ा आ जाएगा एक बार चैट में सारांसर O.P कर देते हैं SG Sir O.P SG Sir O.P एक बार चैट में कर देते हैं भाई साब SG सर उपी SG सर उपी SG सर उपी मज़ा आजाएगा उनको ठीक है क्या वात है सालान सर पढ़ा रहे हैं फिर आपको N.K. गुपता सर भाई मेरे बापा है बहुत क्रपा है कि ये मेरे बापा है है ना ultimate guidance at all levels ultimate maths और मैं इनसे दो गुणा छोटा हूँ पर इनकी energy मेरे से दो गुणा है ये जलवा है भाई का है ना तो यार N.K. सर तगड़ा मचाओ लेवल अलगी ठीक है यार मैं इतना लखी हूँ मैं आप सोच भी नहीं सकते हो में कितना लखी हूँ कि यार सारान सर मेरे बड़े भाई है भाई साब और N.K. गुपता सर मेरे पिता जी है पापा है बापू है नेक्स लेवल यार सही बड़ा रहा हूँ मतलब कभी-कभी रात को भी नीन खुल जाती है ना ऐसा लगता है भाई सवर्ग तो यहीं है कहीं और नहीं है हम पूरा परिवार इखटे रहते हैं एक घर में बहुत पुराना घर है हमारा आप आजाओगे तो इश्वास भी नहीं करोगे घर छोटा है बेसिक सुविदाओ वाला है पर स्वर्ग है क्योंकि वहाँ पे ऐसे लोग रहते है तीक है मैं दादा जी फिर यह मैं हूँ छोटा सा इंट्रोड़क्शन मैं I.T. Bombay से मैं पढ़ाई करी है मेरा बारवी कक्षा के साथ नहीं हुआ था मैं तो इसमें भी प्राइड लेता हूँ फेल हुआ मैं 12 में फेल्ड ड्रॉपर में I.T.B तो जितने ड्रॉपर बच्चे मेर को यहां पे सुन रहे है आप उमीद मत हारो उमीद बना के रखो दिल जगाल के रखो करन बोल रहा है निपोटिजम अच्छा नेपोटिजम कोई नेपोटिजम नहीं है भईया अपने दम पर किया है जो भी किया है गाइडेंस आपको नहीं मिलती गया कुछ भी नेपोटिजम है ना चलो चले बताओ चाएट में बताओ ये नेपोटिजम है कि अपनी काबिलेत से भैया मेरे को आईटी की सीट नेपोटिजम से मिली होगी खुद की मेनद से मिली है आईटी में मोधी जी के बच्चे का ना हो अगर उनके बच्चे होते तो बिनर एक्जाम के आगे चलते हैं फिर बुबनेश सर आपको मैट्स पढ़ा रहे हैं मनाइटी जैपुर से कोटा में 11 साल से जादा इनको हो गए हजारों बच्चे आएटेन बने हैं ठीक है हरीश सर आपको पढ़ा रहे हैं आएटी डेली केमिकल इंजिनियरिंग जिनके रगों में केमिस्ट् दोड़ती है वो आपको पढ़ाने वाले हैं वो आपको SMR में भी पढ़ाने वाले हैं मजा आने वाला है कोटा में 6 साल 5 साल से जादा का एक्सपीरियंस 1000 बच्चे आज आएटी में है सत्यम सर आएटी खड़कपुर ठीक है AIR 3397 बहुत सारे बच्चों की ड्रीम आएटी रेंक आएटी खड़कपुर से हैं तो कानपुर वाले हैं दिली वाले हैं बंबई वाले हैं खड़कपुर वाले हैं अपने पास M.I.T. जैपुर वाले हैं फिर वार्टी काम यह है हमारी कोटा से 6 साल से जादा का एक्सपीरियंस आप एक छोटा इसी चर्चा यह मुषलि आज माहराष्टर बूर्ड के भी रिजल्ट आये हैं और कल मैट्स का लास्ट एक्जाम था तो यार वो सारे बच्चे जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं किया वो SMR के थ्रू IAT में नहीं जा सकते मैं पहले ही बता देता हूं यारा I am very honest मैं यह नहीं चाहता आप अगला एक मह लेना चाहिए है ड्रॉप लेने से एक personality में enhancement होता है ड्रॉप लेने से एक risk लेने की ability आती है ड्रॉप लेने से आप अपनी आखों में आखें डाल कर देख पाते हो कि मैंने अपने सपने के लिए compromise नहीं किया ड्रॉप ले लिया तो अगर अभी तक कुछ नहीं किया है आप आपको कुछ नहीं आता है तो ड्रॉप ले लेना अगर बारवी कक्षा में हो किसी का वेट मत करना mostly बच्चे अपना ड्रॉप यह बिगाड़ेंगे दो महीना वेस्ट करके जही मेंस की तैयारी करके difference क्या है अभी आपको यहां पे जो मैं chemical bonding का revision करवाऊंगा सवा घंटे में पूरा revision हो जाएगा वहीं पे अगर आप इसकी पूरी थियोरी पढ़ोगे तो 10 दिन आपको minimum लगेंगे जे advance level पे पहुंचने में तो 10 दिन की चीज सवा घंटे में नहीं होगी अगर आपने अभी तक उसको advance level तक नहीं पढ़ातो तो मेरा suggestion यही है कि अगर कुछ नहीं आता 50% ही syllabus है जे advance level तक हम नहीं गए और हमारा ITN बनने का dream uncompromisable है तो drop ले लेना ठीक है चलो शुरू करते हैं सच्चे दर्बार की जए इबर जहां पे भी हो मेरे को दिख तो नहीं रहा है बट दोनों हाथ उचे कर दो ताकि एक stretching हो जाए हम ready हो जाए ठीक है आज का सत्संग शुरू करते हैं कारिक्रम शुरू करते हैं मज़ा आएगा ठीक है चलो पक्का बड़े आगे let's go let's go let's go करन मेरे को पता है यार तो मज़ाग कर रहा था मैं भी तो तेरे को छेड़ रहा था लव यू टू चलो let's go जै माता दी सच्चे दरबार की जै शुरू करते हैं पाड़ी हाँ भई तो पूरे चैप्टर की सबसे इंपोर्टन्ट लाइन यहाँ पर मैंने आपके सामने लिख दी है chemical bonding is all about energy जितनी कम energy molecule, element, फलाना धिमा का उतना ही जादा stable definition पर focus मत करना सिर्व इस चीज़ पर focus करो यह पूरा चैप्टर हम पढ़ेंगे एक simple से formula पे के q1 q2 by r square सर क्या electrostatics पढ़ाने वाले हो क्या जी हाँ electrostatics ही पढ़ाने वाला हूँ ठीक है सर सच में electrostatics पढ़ाने वाले हो जी हाँ electrostatics ही आपको आज पढ़ाने वाला हूँ सर आईसे कैसे chemistry है यह physics नहीं है नहीं बाबा यह physics ही है जिसको हम chemistry के रूप में पढ़ेंगे अभी देखना कैसे ठीक है सबसे पहले हम सवाल यह पूछते है एक bond होता क्या है और बनता क्यूं है bond बनने से किसी molecule को क्या फायदा तो यार उसके लिए visualization जो इसरल की power है अब इसको ध्यान से देखो यह दो atoms जब एक दूसरे के पास आते हैं तो इस पूरे system की energy कम होती है इस बात को अपने जहन में डाल लो इस बात को अपने जहन में डाल लो तो molecule पास आए energy कम हुई तो bonding क्यों होती है क्योंकि और bonding कब होती है एक bond कब बनता है जब दो species के पास आने पर energy कम हो जाए अब सरे energy कम क्यों होती है कितने बच्चों को ये पता है कि मान लो ये मेरा hydrogen है इसमें एक proton है और एक electron है ये मेरा एक और hydrogen है एक proton है एक electron है ये दोनों जब पास आएंगे तो energy कम होगी की जादा होगी पूरे system की चैट में लिखके बता दो energy कम होगी की जादा होगी अरे पास करा दूँगा जिंके राणे बेटा मेरे पर अगर शुरुआत हमने हग दिया ना और विल्कुल basic एक बार सही से नहीं समझा तो आगे रटता रहेगा और रट के marks आएंगे नहीं ठीक है आप तो इसका जवाब दो anxiety का क्या करूँ कहीं दूर जाओ anxiety को मा छोड़के आ जाओ वो गुम जाएगी हो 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 decrease होगी क्यों decrease होगी पहले अगर मैं सिर्फ इस डब्बे पर फोकस करना यहाँ पर एक attraction का force था बस मानलो इस attraction की force की value थी 10 ठीक है इसमें 10 की value थी ठीक है समझ में आगया हमको अब हम यह डब्बा हटाते हैं जब यह इसके पास आया तो एक attraction तो हो गया यह दूसरा attraction हो गया यह तीसरा यह चौथा यह तो total कितना attraction का force हो गया पहले इसमें 10 था इसमें 10 था total 20 का attraction force था अभी total attraction force हो गया 40 का पर साथ में repulsion का भी force आएगा majorly किस किस के बीच में repulsion होगा दो electron के बीच में इन दोनों के बीच में कम repulsion होगा क्योंकि बहुत दूर है एक दूसरे से तो मान के चलते हैं एक repulsion का भी force आया minus 10 बट दो hydrogen के पास आने पर net attraction का force 10 से बढ़ गया क्या हो गया? net attraction का force 10 से बढ़ गया है ना? ठीक है? पक्का? ठीक है बहियां और बहनों? चलो बहुत बढ़िया well done तो ये question थोड़ा time पहले मतलब जब subjective question आते थे तब ये question जे advance के paper में आया था कि hydrogen hydrogen मिलके H2 बना लेते हैं पर HE, HE मिलके HE2 नहीं बना पाते हैं तो ये repeat भी हो सकता है ऐसा क्यूँ? जब 2 HE pass में आते हैं तो repulsion dominate करता है और जब 2 H H pass में आते हैं तो attraction dominate करता है ठीक है? clear है? तो कोई भी molecule कब बनेगा? जब attraction dominate करेगा और molecule कब नहीं बनेगा? जब repulsion dominate करेगा this is total chemical bonding summed up in one line इससे ज़्यादा chemical bonding में कुछ नहीं है अब उसके अलग-अलग cases होते हैं जो अब हम पढ़ेंगे ठीक है? चलो आगे चलते हैं, clear हो गया? ठीक है? अब एक फरजी सा rule था, octate rule, 90% बच्चा, 90% बच्चा, जिससे मैं पूछता हूँ कि भाईया, bonding क्यों होती है तो वो बच्चे मेरे को बोलते है octate rule के कारण और इससे बुरा आंसर कुछ नहीं हो सकता पूरे जीवन में है ना? ठीक है? पक्का? है ना? यह सब फरजी है ऐसा कुछ नहीं होता दिस इन उब्जर्वेशन बेज रूल कि हाँ, noble gas में 8 electron होते है तो बाकी सब में भी 8 electron हो जाएंगे तो वो stable हो जाएंगे बट SO2 stable है की नहीं है? जरा मेरे को बताओ हाँ या ना में जवाब दो क्या SO2 stable है? है क्या SO3 stable है? है क्या H2SO4 stable है? है इन सब के central atom के पास 8 प्लस electron है 8 प्लस electron इन सब के पास है ठीक है? क्या BF3 stable है? है क्या BCL3 stable है? है क्यूं? इनके पास तो 6 ही electron है Because molecule सिर्फ stability के कारण बनता है number of electrons का उससे कोई लेना देना नहीं है clear? पक्का? दो molecule पास आए attraction जीत गया तो molecule बन जाएगा दो element पास आए attraction जीत गया तो molecule बन जाएगा और नहीं जीता तो molecule नहीं बनेगा अगर repulsion जीत गया तो molecule हार जाएगा clear है? फिर type of bonds हम शुरू कर रहे हैं अब पहला type हम पढ़ेंगे covalent bond का इसमें दो structure बहुत important होते हैं हर साल उनसे सवाल आते हैं पहली बात तो covalent bond बनने के लिए electronegativity similar होनी चाहिए तो hydrogen oxygen में covalent bond बन जाएगा पर अगर sodium और oxygen आया तो ionic bond बनेगा तो covalent bond अगर बनाना है तो electronegativity similar होनी चाहिए है इस पैसे question कैसे बनता है बन सकता है which of the following is not the correct reason of formation of covalent bond पहला होगा similar electronegativity दूसरा होगा कुछ तीसरा होगा कुछ चोथा होगा कुछ तो ऐसे basic चीजों में भी question आ जाते हैं दूसरा shared pair of electron में opposite spin होनी चाहिए localized होनी चाहिए item के बीच में मतलब अगर कहीं पे भी एक covalent bond मन रहा है तो एक की plus half की spin एक की minus half की spin तो दिखता कैसे जब H2 में covalent bond मनता है तो ये एक का nucleus ये दूसरे का nucleus और बीच में 2 electron जो opposite spin के हैं दोनों के बीच में हैं shared हैं तो ये hydrogen के पास भी 2 electron इस वाले hydrogen के पास भी 2 electron अब ये दोनों structure covalent bonds में सबसे ज़्यादा important हैं जिसमें सवाल आते हैं क्या-क्या समझना है इसका diamond में एक carbon 4 carbon के साथ bonded होता है इसी लिए ये एक insulator होता है इसका बहुत तगड़ा 3D structure होता है ये infinity तक इदर उदर जाता है insulator होता है hardest होता है graphite की क्या खास बात है यहाँ पर sheet based structure है अलग-अलग layers है अलग-अलग sheets है जो एक के उपर एक रखी हुई है और इन sheets में आपस में कौन सा bond है wonder wall forces जिसको हम अभी थोड़ा सा देर बात पढ़ेंगे wonder wall forces यहाँ पर है sheet में आपस में कौन सा bond है covalent bond है एक carbon कित्ते carbon से जुड़ा हुआ है एक carbon सिर्फ तीन carbon से जुड़ा हुआ है इसका मतलब एक electron free है जिसके कारण यह एक अच्छा conductor होता है यह क्या होता है एक अच्छा conductor होता है free electron है आप इसको बैटरी के बीच में connect करोगे तो electron इधर से उधर move होना शुरू कर देंगे जिससे कि यह electricity conduct कर लेगा जिससे यह क्या कर लेगा electricity conduct कर लेगा ठीक है पक्का चलो आगे जलता है फिर formal charge भाई जैसे मालो मेरे पास कोई भी एक molecule है OH- हमको इसमें पता करना है negative charge जाएगा किसके पास तो यह एक formula होता है total number of valence electrons free atom के अंदर तो oxygen में कितने होते हैं इसमें valence electron बताओ free atom में oxygen के valence electron कित्ते होते हैं 6 minus total number of loan pairs तो loan pair oxygen के पास कित्ते होते हैं भी या 4 2 होते हैं ना non bonding electrons पूछ रहा है तो loan pair कित्ते होते हैं 2 तो कित्ता हो गया 4 total number of bonding या shared electrons बताओ जड़ा low structure के उपर कितने होते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे 3 loan pair है sorry यहाँ पे 3 loan pair है तो यह 6 हो जाएगा और यह कितना है oxygen और hydrogen के बीच में दो electrons shared है तो half minus 6 minus 6 minus 2 by 2 तो इस पे formal charge हो गया minus 1 का तो ऐसे formal charge calculate कर लेते हैं आज तक इसका कभी सवाल आया नहीं आएगा भी नहीं मुश्किल है इसलिए इस पे ज़्यादा time spend हम नहीं करेंगे अब हम main चीज पे आते हैं अब हम main चीज पे आते हैं जिससे सारे सवाल बनते हैं है ना जिससे की सारे सवाल बनते हैं उस पे हम आते हैं ठीक है V-S-E-P-R ठीक है है ना चले आगे अब देखो आज P-Y-Q भी कराएंगे क्या बिल्कुल P-Y-Q कराएंगे आप मेरे को एक बाद बताओ क्या मैंने ये CO2 का correct shape बनाया है क्या क्या CO2 linear होता है क्या Is CO2 linear हाँ या ना हाँ या ना हाँ या ना क्या CO2 एक linear molecule होता है क्या अब जल्दी बताओ कुछ बच्चे बुलने नहीं अरे पगले हो गए हो क्या linear ही होता है क्या पड़ा अभी तक तुमने भी या बहुत गेरे पानी में हो अब ध्यान से सुन लो इसलिए बोलो reason सुनो रटो मत ये ऐसा भी तो हो सकता है इसमें क्या गड़बड है ऐसा भी हो जाएगा ऐसा ही क्यूं ये structure सही है ये structure गलत है ऐसा क्यूं जवाब दो चैट में लिखके बताओ ऐसा क्यूं एसा क्यूं हो रहा है एक बच्चे ने से गोला repulsion हो रहा है यहाँ पर problem ये है कि इधर अपने पास 4 electrons है इनको आप जबरदस्ती पास में लिया है distance कम हो गया electrons के बीच में यहाँ पर ये पूरा linear था तो electrons के बीच में maximum distance है जो possible है इस type के molecule में तो हमको क्या करना था मैंने आपसे बोला था कि energy पे सब कुछ depend करेगा attraction को maximize करना है repulsion को minimize करना है mostly बच्चे क्या करते है शेप याद कर लेते हैं वीएसी पियार में शेप आता क्यूं है ये तक नहीं पता होता इसलिए आपके ना advance में नमबर आते हैं ना means में नमबर आते हैं आज बता रहा हूं ध्यान से सुन लो repulsion को minimize करना है इस theory का नाम वीएसी पियार का full form कौन बताएगा मेरे को वीएसी पियार का full form क्या है बताओ जड़ा वीएसी पियार का full form वीएसी पियार का full form क्या है एसे मार से 120 नमबर आ जाएंगे क्या बिल्कुल आ जाएंगे तेरे 120 नमबर 120 क्यों लाना चाहता है बेटा 600 थोड़े और 60 नमबर बढ़ा 180-200 के फाइट कर वेलेंस शेल इलेक्टरॉन पेर रिपल्शन थियोरी एकदम सही बोला तो किसी भी मॉलिक्यूल का जो भी शेप आता है उसका सिर्फ एक कारण होता है कि रिपल्शन को मिनिमाईज करना है क्या होता है रिपल्शन को मिनिमाईज करना है कोई भी इलेक्टरॉन एक सेंट्रल एटम के अराउंड दो तरीके से रह सकता है या तो वो bonded pair की तरह से रहे ठीक है या फिर वो lone pair की तरह से रहे जैसे oxygen hydrogen hydrogen ये कौन सा molecule है ये है पानी जो हम सब पीते हैं जल है तो जीवन है यहाँ पे अगर आप electron का distribution देखोगे तो 2 तो lone pair है पीछे आजा 2 दो lone pair है और ये bond pair है तो ये electron यहाँ पे एक यहाँ पे एक यहाँ पे एक यहाँ पे ठीक है अब इनमें अगर हम repulsion compare करें कि कौन repulsion ज़ादा करता है तो lone pair पे सिर्फ एक nucleus का attraction है bond pair पे 2 nucleus का attraction है तो इस पे क्योंकि सिर्फ एक ही nucleus का attraction है तो ये ज़्यादा पास रहता है ज़्यादा पास रहने के कारण इनके बीच का distance कम हो जाता है तो इसी लिए repulsion का क्या order आता है loan pair, loan pair more than loan pair, bone pair more than bond pair, bond pair ये आपको लिखना है you have to learn this आगे जाकर हर theory में ये ही काम आएगा इसको लिखो अपनी copy में कि या loan pair, loan pair repulsion more than loan pair, bond pair repulsion more than bond pair, bond pair repulsion ठीक है LPLP more than LPBP more than BPP लिखो इसको चलो, बढ़िया आगे जलता है ठीक है तो यार आप ये सारी possibilities बनती है एक मैंने table बना दी है आपको molecules देखते जाने है और उनका shape बताने आ रहा है जैसे CO2 best possible arrangement linear हो जाओ 180 degree का angle बना दो maximum दूर रहेंगे bond pairs loan pair तो यहाँ पर है ही नहीं carbon के उपर दिखकत ही नहीं है bond pair के बीच की दूरी maximize कर दी इसलिए ये हो जाता है linear मान लो मेरे पास BF3 है best possible arrangement 120 degree का इससे दूरिया maximize हो गई electrons के बीच की तीनो bond angle 120 degree shape का नाम trigonal planar यह याद होना चाहिए है आपको BF3 देकर बोला जा सकता है shape कौन सा है और shape देकर बोला जा सकता है कि भाईया loan pair bond pair बता दो कितने है तो यह either ways हमें समझ में आना चाहिए है तो यह क्या हो गया यह हो गया BF3 trigonal planar ठीक है अब इसके पास ही में एक और molecule बनाता हूँ SO2 एक तो loan pair और दो bond pair अब हर साल कैसे question आते हैं आपको बताता हूँ मान लो इस angle का नाम है A1 इस angle का नाम है A2 कौन सा angle बढ़ा होगा जरा बताओ जितने भी लोग पहले मेरे को बोल रहेते हैं सर तेज बढ़ाओ ये करो वो करो उनकी यहाँ पे band बजने वाली है सही बता रहा हूँ मैं reason बताओ फटाफट region region बताओ reason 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 चलो तो सही आंसर है A1 बड़ा होगा पड़े लिखे बच्चे भी है आज चैट में क्या वाद है क्यूं क्यूंकि भाईया loan pair bond pair repulsion ज्यादा होता है bond pair bond pair repulsion से तो ये इसको ज्यादा नीचे धक्का देगा तो ये angle बढ़ जाएगा ज्यादा धक्का दिया लात मारी ये ये लात मारी तो ये थोड़ा सा दब के नीचे तो इनका angle कम ये angle ज्यादा ठीक है तो SO2 क्या होता है bent होता है या इसका नाम angular है या एक V बन रहा है तो V shape है ठीक है फिर मेरे पास मालो चार bond मेरे को बनाने है तो मेरे पास shape हो जाएगा tetrahedral जैसे हमारा world famous example methane जैसे कौन जैसे methane ठीक है जैसे कौन methane ठीक है चले आगे है ना तो ये अपना methane हो गया maximum question यही से आते है इसके ज़स्ट बाद आपको nitrogen के उपर roan pair hydrogen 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 ये 3D structure है ये planar नहीं है ठीक है अब यहाँ पे भी अगर मैं बात करूँ ये काहीब है यहाँ बहुत पे अगर मैं बात करूँ इसकी इसकी बहुत गर हम बात करें इस चीज़ की कि अगर ये angle है A1 और ये angle है A2 तो कौन सा angle बढ़ा होगा बताओ वापिस से same ही question है पर जिसको पहली बार में नहीं आये था वो देख लो एक बार फिर से समझने का मौका फिर इसके बाद reason नहीं पूछूँगा फिर directly जो J means में question है हम वो करेंगे बच्चों ने answer दे दिया कि भीया A1 ही बढ़ा होगा सही बात है loan pair loan pair loan pair bond pair greater than bond pair bond pair और क्या हो गया pen repulsion ठीक है फिर इसके बाद अगला example अगर मेरे पास दो bond है और दो loan pair है तो क्या होगा shape मेरा हो जाएगा bent और angle कितना हो जाएगा 104.5 degree ठीक है hybridization क्या रहेगा SP3 hybridization अभी पढ़ेंगे पर हमको already आता है यहाँ पे भी hybridization क्या होगा SP3 ठीक है है ना फिर मान लो मेरे को 5 bond बनाने central atom से कितने bond बनाने 5 bond मेरे को central atom से बनाने बना लेते हैं PCL5 phosphorus chlorine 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 इसका hybridization क्या होता है SP3 D इसको बोलते क्या है trigonal bipyramidal trigonal bipyramidal क्यों बोलते है क्या reason है इसका trigonal bipyramidal बोलने का देखो ये एक आपका triangle ठीक है और ये दोनों chlorine ये तो इस plane में ये phosphorus ये CL ये CL और ये CL ये एक plane हो गया एक chlorine उपर ऐसे एक chlorine नीचे ऐसे आया समझ में तो एक pyramid कैसा बन रहा है इस chlorine और मेरे हाथ पे जो 3 chlorine है उनके बीच में एक pyramid कैसा बन रहा है नीचे वाले chlorine और मेरे हाथ पे जो 3 chlorine है उनके बीच में तो 2 pyramid बन रहे है इस trigonal shape के साथ इसी लिए trigonal by pyramidal तो गलती से अगर नाम भूल भी जाओ तो इस तरीके से आपको नाम याद रहेगा ठीक है पक्का अब इसमें question कैसे आते है कितने 90 degree के angle होंगे कितने 90 degree के angle होंगे ऐसे question इसमें आते है तो देखो ये जो उपर वाला chlorine है ये बाकी 3 chlorine के साथ नीचे 90 degree का angle बनाएगा नीचे वाला chlorine भी ये plane में जो chlorine है उन तीनों के साथ 90 degree का angle बनाएगे तो 6 तो हमारे 90 डिग्री के एंगल हो गए यह trigonal planar है तो एक triangle के अगर equilateral triangle है बीच में ऐसा है तीनों का angle कितना होगा? 120 डिग्री का तो 3 120 डिग्री के angle हो गए और यह जो दोनों chlorine है एक plane के उपर और एक plane के नीचे उनके बीच में 180 डिग्री का angle है उनके बीच में 180 डिग्री का angle है तो यह angle हो गया हमारा 180 डिग्री का समझ मैं इस बात? ठीक है? आगे चलें? चलो अब अगला case आता है कि अगर मेरे पास 4 bond pair हो और एक loan pair हो तो क्या होगा? अगर 4 bond pair और एक loan pair हो तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा जो भी होगा मन्जूरे खुदा होगा हाँ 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 जोक बेकार वाला ठीक है? तो मेरा shape क्या बन जाएगा? मालू मेरे पास S4 है तो मेरा shape बन जाएगा C100 बच्पन में C100 पे कौन-कौन बैठा है? और किसने अपने भाई बैनों को गिराया है एकदम से उठके मैं तो गिरा हूँ फिर मैंने अपने छोड़े भाई बैनों को गिराया बदला लेने के लिए ठीक है? इसमें एक होगा loan pair कौन-कौन बच्चपन में C100 पे बैठा है? बच्पन में C100 पे कौन-कौन बैठा है? और किसने गिराया है? अपने भाई बैनों को या किसी दोस्त को सौरव ने बोल दिया मैंने गिराया है सर जूला, हाँ हाँ वोई जूला खुश्मूने भी गिरा है मैं तो बहुत गिरा हूँ एक बार ये टूटा भी था खोन वोरा आ गया था वह हो कर तो एक जूला होता है एक तरफ बैठते हो दूसरे तरफ हावा में तो जो भारी होता है वो जीत जाता है बाकि आप चीटिंग करके तो जीती सकते हो तो इसका नाम क्या हो गया C-Saw ये कैसा शेप है C-Saw जैसा शेप है इसमें जो भी एंगल है वो 120 डिगरी से कम है ठीक है और 90 डिगरी से कम है लोन पेर आने के कारण इसके शेप में कुछ-कुछ बदलाव आ जाते हैं क्योंकि लोन पेर जादा रिपल्शन मारेगा as compared to a bond pair तो वो एंगल्स को कम कर देगा ये तो chemistry की बात हुई ठीक है चलें आगे पक्का चलो तो जैसे ये question आया था ठीक है मैं इसका answer पहले ही mark कर रहा है स्वार ही उसके लिए मैं answer के सामने खड़ा हो जाता हूँ ये मिटरेगा भी नहीं एक second सब लोग अपने आखे बंद कर लो इसका answer हम मिटा देते हैं इसका answer मिटाना पड़ेगा भही answer इसका मिटा देते हैं आगे भी और answer चलो ये question है question क्या बोल रहा है given below are two statements एक assertion है एक reason है assertion क्या बोल रहा है HOH bond angle in water molecule is 104.5 degree अच्छा ठीक है अभी हमने देखा था यह होता है इस question को मैंने क्यों लिया आपको एक चीज सिखानी है ठीक है इस question को मैंने क्यों लिया आपको एक चीज सिखानी है और वो चीज है कि H2O का bond angle 104.5 degree होता है याद कर लो NH3 का bond angle 107 degree होता है याद कर लो CH4 का bond angle 109.5 degree होता है याद कर लो ठीक है कसम खालो कि इनको याद करेंगे कसम खालो कि इनको हम याद करेंगे चाहे जो हो इन तीनों को याद करना है ठीक है दूसरा लोन पेर, लोन पेर, रिपल्शन इलेक्ट्रॉन का जादा होता है bond पेर, बॉन पेर, रिपल्शन से तो मैंने अभी आपको समझाया था कि ये चीजे आती है और मैं को याद भी नहीं था कि ये वाला question है पर ये आती है तो आती है तो सही बात है इसका assertion भी सही है reason भी सही है और reason, assertion का correct explanation है clear? आगे चले पका शौर चौरो भी आगे चलते हैं let's move forward answer हो गया 4 फिर अगर मानलो मेरे पास 3 bond pair है और 2 lone pair है तो क्या होगा? जैसे मेरे पास मानलो CLF3 है तो क्लोरीन के पास अपने 2 lone pair ठीक है? और 3 इसकी हमने bonding करा दी ये थोड़ा सा गड़बड बन गया थोड़ा इसको सही बनाते हैं हम तो ये कैसा लग रहा है? टी के जैसा ये मानलो मेरा सर क्लोरीन है तो ये दो फ्लोरीन मेरे हाथ और मेरी पूरी बोड़ी एक और फ्लोरीन तो कैसा शेप बन गया? बताओ कैसा लग रहा हूँ मैं? राजपाली अदर पूछ रहा है टी शेप हो वेजे ठाकर जी टी शेप सर ह्टू का शेप 104.7 दिया होता है तो भी सही है का नहीं गलत है 104.5 ठीक है? टी शेप दिग गया? दिग गया जनाब दिग गया बिल्कुल दिग गया हमको चलो अब मानलो मेरे पास bond pair दो और loan pair तीन हो तो क्या होगा? तो कुछ नहीं होगा ऐसा हो जाएगा या चलो इसको अलग तरी कैसे बनाते हैं? आपको बेटर समझ में आएगा ये क्या हो गया? एकजी एफटू ये क्या हो जाता है? लीनियर इस साल मेरे अंदर से टीचर वाली आवाज आ रही है कि ये वाला एक्जामपल पूछा जा सकता है तो एकजी एफटू का शेप क्या होता है? लीनियर होता है ईकजाम में शेप निकालेंगे कैसे? ये क्वेस्चन बहुत अच्छा क्वेस्चन है जो आपको पूछना चाहिए है कि सार हम एकजाम में शेप कैसे निकालेंगे? सिम्पल तरीका होता है सब से पहले हाइब्रिडाईजेशन निकालो hybridization कैसे निकालेंगे number of bond pair plus number of loan pair से जैसे XF2 की अगर मैं बात करूँ 2 bond है 3 loan pair है तो total कितने हो गया 5 तो ये वाला hybridization कौन सा हो जाएगा SP3D SP3D में अगर सारे bond pair है तो trigonal by pyramidal चार bond pair एक loan pair है तो C100 तीन bond pair दो loan pair है तो T-shape और अगर दो bond pair और तीन loan pair है तो linear तो hybridization के हिसाब से shapes को याद कर लो ठीक है? hybridization के हिसाब से shape को याद कर लो जैसे अब मेरे साथ साथ आप चैट में लिखोगे मान लो मेरा hybridization है SP3 bond pair 3 sorry bond pair 4 loan pair 0 क्या shape होगा? चैट में लिखके बता दो अगर hybridization SP3 है 4 bond pair है और 0 loan pair है तो क्या shape होगा? बताओ सर सिंपल है tetrahedral होगा अगर ये 3 3 और 1 होगया तो pyramidal होगा 2 और 2 होगया तो bent होगा तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो फिर number of bond pair अगर 6 तो SF6 बन जाएगा octahedral कैसा होता है एक square होता है बीच में एक fluorine plane के उपर एक fluorine plane के नीचे सारे angle 90 degree के होते हैं ये इसमें याद करने की चीज़ है question यहां से numerical type आ सकता है number of total angles of 90 degree in SF6 fill the numerical value answer हो जाएगा 12 फिर मान लो मैंने एक fluorine को अटा दिया मतलब मेरे बस 5 bond pair और एक lone pair है मैंने बना दिया BRF5 और यहां पर आ गया एक lone pair तो square pyramidal हो जाएगा तो क्या हो जाएगा square pyramidal तो क्या हो जाएगा square pyramidal ठीक है चले आगे पक्का तुवारा shape हो जाएगा square pyramidal फिर चार अगर bond pair है दो lone pair है तो shape हो जाएगा square planar एक lone pair उपर एक lone pair नीचे fluorine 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 और fluorine तो यह एक square बन रहा है मतलब exact मैंने shape नहीं बनाया sorry उसके लिए बड़ी एक square बनेगा और shape हो जाएगा square planar एक plane में square बन रहा है सारे angle 90 degree के बन रहा है 490 degree के angle यहाँ पर बनेगे ठीक है फिर मानलो मेरे पास bond pair है 7 lone pair है 0 IF7 का example IF7 तो क्या हो जाएगा यह pentagonal by pyramidal क्योंकि यहाँ पे एक pentagon बनेगा यहाँ पे क्या बनेगा एक pentagon बनेगा यह क्या बन गया pentagon क्या बन गया यहाँ पे एक pentagon बन गया और यह उपर है यह plane के अंदर है यह plane से बाहर यह plane के अंदर तो pyramid बन रहा है pentagon के साथ दो pyramid बन रहे हैं तो pentagonal by pyramidal फिर आप इसमें से एक-एक वो हटाते जाओ ये सारे shapes आते जाएंगे अब इसको आपको table को याद करना है PDF मिल जाएगी table याद कर लेना अगर मैं यहाँ पर एक special case बता जेता हूँ जब मेरे पास 6 तो bond pair है और एक lone pair है तो इसको बोलते है pentagonal by pentagonal pyramidal या distorted octahedron ये advance में सवाल पूछा जाता है XZF6 का shape क्या है? distorted octahedron क्या shape है? distorted octahedron distorted octahedron distorted octahedron इसका shape है clear है? तो इसमें होता क्या है? मेरे पास एक octahedron होता है जैसे SZF6 में था और बीच में एक lone pair होता है देख रहा है आपको साप साप देख रहा है? ये जो साप होता है ये जो lone pair है ये घूमता रहता है पूरे molecule में कभी उपर, कभी नीचे कभी उपर, कभी नीचे कभी उपर, कभी नीचे stationary नहीं रहता तो ये जिस-जिस bond के पास जाता रहेगा वो bond इससे दूर होता रहेगा जैसे मालों ये साप है मेरे सर एक bond है ये मेरे पास आगया घूमके तो ये bond पीछे हो जाएगा सब्दोगा है पहले ये दूर था तो मैं ऐसे देख रहा हूँ जैसे ये घूम के मेरे पास आया तो मैं पीछे ओ गूम के मेरे जाए तोड़ा सा technical है बट मज़िदार है तो इसको बोलते है distorted octahedron क्योंकि ये shape distort होता रहता है किसके कारण साप के कारण वो जो loan pair है उसके कारण shape distort होता रहता है ठीक है? अनिये ठीक है? चाय भी आगई भी या चाय भी एंगे अब हाँ ठीक है आगे चले चलो फिर मेरे पास अगर 5 bond pair हो दो loan pair हो तो क्या बन जाएगा? pentagonal planar कैसे बनेगा सार? जना बताओ तो साही इनको हटाओ इनकी जगे आप इनकी जगे एक एक जी को लगा दो एक जी एक loan pair उपर एक loan pair नीजे क्या भीगे यहाँ भी? मुझे से देख की धगदा खोरी लाए pentagonal planar क्या बन गया? pentagonal planar pentagonal planar pentagonal planar आचा चलो चैट में लिखके बतादो किस किस को पहली बार जीवन में distorted octahedron समझ में आया? बदाओ जना बदाओ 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 किस किस को समझ में आया? साप के थुरू साप के थुरू जब तक मैं आगे बढ़ जाता हूँ ओ-ओ-ओ-ओ फिर से question आ गया इसमें भी tick लगा हुआ है प्रतीक सर याज आपने क्या किया? क्या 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 अब अगर यह कुश्चन जो एडवांस में आ गया और इसके विजुलाइजेशन पर बेस कुछ कुश्चन पूछ लिया तो मुझे पार्टी चाहिए मैंने आपके चार नंबर या प्लस फोर लाके आपको दे दिये हजार रैंक मैंने आज आपके बढ़ा दी ठीक है चलो अब यह कुश्चन का फटावण आंसर बता दो पहले आंसर बता ओ फिर मैं करवाऊंगा अब यहां से अब हम स्पीड पकड़ने वाले है वार्मप टाइम हो गया खतम अब होगा स्पीड नीड फॉर स्पीड वाह क्या चाय बनाई है सब ने आंसर दे थे हैं थ्री सब सही आंसर दे रहे हैं क्या देखते हैं अभी गाओं वालो आंसर क्या होगा असेंटरल अटम इना मॉलिक्यूर है स्टू लोन पेर्स अफ एलेक्ट्रॉन्स तो दो हमारे पास लोन पेर हैं एंड फॉर्म्स थ्री सिंगल वांड्स तीन बांड पेर हैं हाइब्रिडाइजेशन एस्पी थ्री डी सर ने बताये था जब जब एस्पी 3D हो और तीन बांड पेर हों और दो लोन पेर हों तो शेप हो जाता है T-Shaped हो गया ना T-Shaped T-Shaped कैसा शेप ऐसा मेरी बाड़ी T का डंडा और मेरे दोनों हाथ T के दोनों हाथ ठीक है दो लो उन पे आपको नहीं दिख रहे जो मेरे seeing है है ना चले आगे let's go Roger, let's go, answer 3 फिर से आगया यार अब ठीग है कोई बात नहीं, ये question मैंने क्यों लिया है, क्योंकि you have to learn this you have to learn this example i3 minus का bond angle होता है 180 degree shape होता है linear ये 75 करोड बार question पूचा जा चुका है Jee और Neat में तो इसको याद ही कर लो बढ़िया, इसको क्या करो याद कर लो क्या करो, याद कर लो मैं आगे बढ़ रहा हूँ, time निलगाँ गो इस पे है ना मैं आगे बढ़ रहा हूँ आगे, आगे स्ट्रक्चर एकजी F5 माइनस और एकजी O3 F2 का क्या होगा शेप और स्ट्रक्चर अरे याद ऐसे मत कर याद अरे याद ऐसे मत कर याद हाँ, अब बताओ इस question का answer इस question का answer क्या होगा वहिया इस question का answer क्या होगा जल्दी से बता दो याद ऐसे मत करो याद प्लीज, I am requesting सर चारों answer होंगे क्या नहीं, answer तो यह की है जैई मेंस का सवाल है न, पगले देखाँ न, दिमाग लगाया जो IATN का दिमाग एकजी F5 माइनस तो इसका मतलब क्या अब ये अच्छा question है इसको चलो, मैं तुम्हें पूरा समझाता हूँ कि इसको कैसे करना है एकजी F5 माइनस जब भी आपको एक मॉलिक्यूल पे negative charge दिया हो बाइ डिफॉल्ट उसको central atom पे assume कर लो ठीक है तो एकजी के पास कितने electrons होते हैं अगर वो neutral होता है तो, बताओ 8 होते हैं mostly बच्चों को XE F5 माइनस का shape निकालने में दिक्कत आती है इसलिए help कर रहा हूँ बहुत प्यार से जिनको आता है वो 2 मिन तसली से सुन लो हमने उसको एक negative दे दिया तो total कितने electrons हो गए 9 तो bond बराने के लिए कितने electron होए सर 9 हो गए 9 हो गए bond कितनों ने बनाया 5 fluorine तो minus 5 तो 5 तो bond बन गए non bonded electrons कितने बचे सर 4 मतलब 2 loan pair अब count कर लो न 5 तो bond pair 2 ठो loan pair hybridization sp3 d3 shape हो जाएगा pentagonal planar same काम xo3 f2 में करना है so double bond में तो 2 bond है तो हम 2 bond pair मानेंगे क्या नई चाहे double bond हो चाहे triple bond हो उसको एक ही bond pair माना जाता है चाहे bond double हो चाहे triple या single bond pair एक ही माना जाता है तो देखो xenon के पास total 8 electron यहाँ पे तो कोई charge भी नहीं है एक oxygen 2 electron देता है तो वो xenon के भी 2 electron के साथ bond करेगा तो 3 oxygen ने xenon के 6 electron खा लिए fluorine के 2 fluorine के 2 electron मतलब share कर लिए क्योंकि fluorine एक single bond के साथ ही share करता है तो xenon के 8 electron occupy हो गए तो loan pair तो नहीं बचा तो total bond pair कितने 5 loan pair कितने 0 तो hybridization कितना SP3D तो shape हो जाएगा trigonal bipyramidal तो सही answer क्या है धड़क और अ सही answer है 1 सही answer क्या है 1 सही answer क्या है 1 तो बच्चे जैसा चैट में बता रहे है जो थोड़े से technical बच्चे है वो समच सकते है कि आप आराम से उसको sigma bond के थूँ समझ सकते हो एक और definition होती है number of sigma bond plus number of loan pair तो double bond हो या triple bond sigma bond तो एक ही बनेगा यह definition होती है surrounding atom plus loan pair जैसे आपको खुशी मिले जिसमें आपका दिल लगे ठीक है आप हम आजाते है VBT पे VBT बोलती है कि bonding होती है जब orbitals overlap करते है ठीक है VBT क्या बोलती है valence bond theory आप हम आजाते है bonding की theories पे कि bonding होती कैसे है तो कैसे होती है जब orbitals overlap करते है तो SS overlap करेगा या SP overlap करेगा या PP axial overlapping होगी तो बनेगा sigma bond ठीक है क्या बनेगा sigma bond बनेगा कुछ इस तरीके से और अगर PP sideways overlapping होगी तो बनेगा pi bond DD sideways overlapping होगी बनेगा pi bond PD sideways overlapping होगी बनेगा pi bond ठीक है clear simple है इसमें कुछ नहीं है तो question कैसे आते हैं इसमें count the number of sigma and pi bond in acetylene mark your answer as the sum of sigma plus pi bond तो ये अपना acetylene है ठीक है gray वाले carbon है white वाले hydrogen है किसी भी atom के दो atom के बीच में VBT के according पहला bond sigma bond मनता है तो एक sigma bond तो ये हो गया hydrogen के पास कौन सा orbital है S orbital key point क्या है trick क्या है S orbital G1 में चाहे जो हो जाए sigma bond ही मना सकता है तो दो sigma bond तो ये वाले हो गए एक sigma bond ये बीच वाला हो गया this is sigma this is sigma this is sigma this is pi this is pi तो तीन sigma bond और दो pi bond तो answer हो जाएगा 5 अगर sigma plus pi का sum पूछा है तो अगर sigma plus pi का sum पूछा है तो ठीक है चले आगे पक्का कोई दुख कोई दर्द नहीं है चलो आगे चले अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट केमिस्ट्री का आफ्टर स्ट्रक्चर्ज शुरू हो चुका है यहां से भी बहुत कोईस्टन्स पूछे जाते हैं ठीक है तो अब bond strength के हम बात कर रहे है सबसे पहली बात तो sigma bond strength pi bond से stronger होती है so sigma is a stronger bond as compared to pi ठीक है simple सा फंडा क्या है जैसे जैसे overlapping बढ़ेगी जितनी effective overlapping होगी bullshit बढ़ेगा क्या बोल देख असर आपने है यह लिखा था तो बोलने म saying bond strength स्टेंथ तुमने क्या सुना बताना तो जरा मैंने क्या बोला और तुमने क्या सुना मैंने तो बाक्य अच्छा ने कुछ था कीशचा जो भी सुनाि थीक है तो सिग्मा की स्ट्रेंथ पाए से ज़्यादा होगी क्योंकि sigma bond में overlapping better होती है क्योंकि sigma bond में overlapping better होती है फिर bond strength size के inversely proportional होगी ठीक है bond strength bond strength bond strength size के inversely proportional होगी सर ऐसा क्यों होता है इसका reason जानना है कि सर हम तो revision कर रहे हैं हमें reason मत बताओ बस बताते चलो reason जानना है तो हाँ और reason नहीं जानना तो ना size matters reason जानना है तो हाँ और reason नहीं जानता है तो ना हाँ या ना में जवाब देदो हाँ या ना में जवाब देदो सर जानना है reason नहीं जानना सर reason हाँ बोला हाँ तो चलो टूपी टूपी अगर overlapping हो रही है उसको compare करेंगे 3P 3P overlapping से तो यह मेरी 2P 2P overlapping है यहाँ पर electron है यहाँ पर electron है ऐसा मान लेते हैं कर लेते हैं तो यह मेरी चलो ऐसे नहीं करते हैं यह मेरी 2P 2P overlapping है ठीक है यह एक का nucleus यह दूसरे का nucleus यह एक का nucleus यह दूसरे का nucleus यह मेरी 2P 2P है और यह मेरी 3P 3P है फरक्या पड़ा electron और nucleus के बीच की दूरी बढ़ गई 3P 3P के case में बोलो हाँ की ना क्या 3P 3P वाले case में electrons nucleus से दूर हो गए हैं क्या 2P 2P के comparison में बोलो हाँ की ना हाँ की ना हाँ की ना पटावट से बता दो जैमादारी बोलो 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 भीया बोलो तो अगर size ही बढ़ गई और अगर हम formula लगाए के q1 q2 by r square तो r बढ़ गया तो force कम हो गया तो stability कम हो गई क्योंकि energy बढ़ गई तो जैसे जैसे size बढ़ेगी bond strength कम होती जाएगी तो अगर आपको कोई question दे दे 1s2P जादा जादा इकी 2s2P आंसर हो जएगा 1s2P जादा स्ट्रॉंग है फिर जितना better directional nature होगा उतनी ही bond strength stronger होगी तो for example 2p 2p जादा स्ट्रॉंग होगा 2s2P के comparison में और वो जादा स्ट्रॉंग होगा 2s2s के comparison में जितना directional nature होगा overlapping उतनी better होती है जितनी better overlapping होगी distance उतना ही कम होगा distance इत जाएगी अब अगर मैं compare करूँ अगर मैं compare करूँ 2P 2P और 1S 1S में किसका bond strength ज़्यादा होगा 2P 2P और 1S 1S किसका bond strength ज़्यादा होगा बताओ 2P 2P और 1S 1S किसका bond strength ज़्यादा पटावट से बता दो तुमारा नाम क्या है बसंती 1S 1S की बॉन्ट स्ट्रेंज जादा होगी देखा एक बच्चे ने गलादा अंसर दिया मैं बोल रहा था न वह यह साइज डॉमिनेटिंग फैक्टर होती है 1S 1S जादा स्ट्रॉंग होगा as compared to 2P 2P ठीक है चले आगे size dominant factor है size जादा matter करती है फिर bond energy की अगर हम बात करें तो bond energy जैसे जैसे size बढ़ेगी वैसे वैसे कम होगी bond energy का मतलब bond को तोडने में जितनी जादा energy देनी पड़ रही है जितनी जादा bond energy उतनी जादा stability यह हमारी पुरानी energy नहीं है यह bond energy है definition change हो चुकी है bond को तोडने के लिए जो energy देनी पड़ती है that is bond energy तो वो जितनी जादा energy देनी पड़ेगी मतलब molecule उतना ही जादा stable था जैसे जैसे repulsion बढ़ेंगे bond energy कम होगी bond weak होता जाएगा यह हम already सीख चुक है पर अगर बात size और repulsion में compare करने की हो तो size जीतेगी फिर अब आता जाते है hybridization पे hybridization फ़लाना धिमा का definition not important निकालते कैसे है number of surrounding atom plus number of loan pair तो यह सारे question है इन सब के यह hybridization है BCL2 का hybridization loan pair है क्या? नहीं surrounding atom किते हैं 2 SP loan pair है क्या? नहीं surrounding atom 3 SP2 loan pair है क्या? हाँ 2 loan pair है surrounding atom किते हैं 2 तो 4 hybrid orbitals चाहिए SP3 XO2 2 loan pair 2 surrounding atom SP3 5 bond pair 0 loan pair SP3D XO2F4 no loan pair 6 surrounding atoms SP3D2 IF7 no loan pair 7 surrounding atoms तो SP3D3 ठीक है? clear? पक्का? है ना? हाँ यह बच्चा सही बोल रहा है जो bond energy हमने पहले ली थी that was bond dissociation energy ठीक है? तो hybridization निकालना है is very easy तो यार अठारा मार्च 2021 को जो अठारा मार्च की shift थी उसमें यह question आया था कि रुक जाओ इसका answer हटा देते हैं वापिस आता है हाँ तो आपको यह molecule दिया है ठीक है? और आपसे पूछा गया है carbon A, carbon B और carbon C यह वाला जो carbon है इसका hybridization क्या होगा? तो इसका answer बता दो फटा फट molecule दिख रहा है कि zoom करूं A, B और C मेरा diagram बना देता हूँ यहाँ पर दुबारा अर्या dive round दुबारा बना लेते हैं अगर नहीं दिख रहा होगो तो तो यह आपका molecule है CH3 C double bond C O यहाँ पर फिर कुछ कुछ दिया है और इधर double bond है इधर double bond है तो this is carbon A this is carbon B and this is यह वाला जो carbon है this is carbon C इसका क्या answer होगा? बताओ कैसे count करेंगे? कितने loan pair कितने bond pair तो इसके पास तो कोई loan pair नहीं है क्या है? 4 bond pair है तो यह तो SP3 है तो सारे option में यह SP3 दिया है बीच वाले की अगर हम बात करें यहाँ पे एक H भी है अब्यस सी बात है तो 1, 2, 3 bond pair है तो यह SP3 तो नहीं है यह SP2 है तो यह तो गया और यह भी गया ठीक है लास्ट वाले की बात कर लेते है इस वाले कार्बन की एक bond pair दूसरा bond pair तीसरा bond pair तो answer आजाएगा 3rd ठीक है? चलो Total number of loan pair of electrons in I3 minus iron is इसका answer कर दो I3 minus देखो सेम molecule आगया मैंने आप से क्या बोला था? कि यह molecule बहुत ज़्यादा important है ठीक है? यह molecule बहुत ज़्यादा important है बार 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 इसमें से सवाल आएंगे बताओ इसका answer बताओ यह question क्यों करा रहा हूँ? जब भी आपसे total number पूछा जाए loan pair का तो हमेशा central atom plus surrounding atom के loan pair count करने हैं ज़्यादा तर बच्चे जल्दी बाजी में इसका गलत आंसर देकर आते हैं यह I minus यह I और यह I तीन loan pair इस iodine पे हैं तीन loan pair इस iodine पे हैं इस iodine के पास total 8 electron है 2 electron bonding में चले गए 6 electron बचे वो भी 3 loan pair बनाएंगे तो इसका सही answer हो जाएगा 9 आपको पता है जिस साल यह exam हुआ था 80% बच्चा इसका 3 answer मार्क करके आया था क्योंकि वो surrounding item के loan pair calculate करना भूल गया था अभी भी यहाँ पर बहुत सारे बच्चे 3 answer दे रहे हैं पर इसका सही answer क्या होगा सही answer होगा इसका नहली 9 ठीक है तो answer is 9 सब्सक्राइब आया पक्का फिर अगला अगर एक complex form हो रहा है BF3 NH3 इससे boron के hybridization में एक change आता है तो सही answer कौन सा है बताओ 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 इसका answer बतादो फटावट से इसका answer बताओ अब एक भी answer सही नहीं है इसमें तो हाँ इसमें तो एक भी answer सही नहीं है कुछ printing mistake हो गया है तो हम एक काम करते हैं इसको उल्टा कर लेते हैं इसमें एक भी answer सही नहीं है जब boron अकेला होता है तो वो ऐसा होता है BF3 के case में सिर्फ तीन ही इसके पास surrounding item होता है तो hybridization हो जाता है SP2 पर जब BF3 NH3 बनता है तो nitrogen lone pair डाल देता है boron के vacant orbital में जिससे अब इसके चारों तरफ चार bond हो जाते हैं चार surrounding item हो जाते हैं तो hybridization हो जाता है SP3 तो इसका सही answer है SP2 से बदलके SP3 हो जाता है एक भी सही answer नहीं लिखा कुछ printing mistake, typing error हो गया जो भी है बट hybridization changes from SP2 to SP3 और इस bond को coordinate bond भी बोला जाता है सारे option रहोंगे भी सारे option रहोंगे तीक है मजे ले लिए गए आपके SP2 से SP3 इस bond को coordinate या dative bond भी बोला जाता है क्या बोला जाता है coordinate या dative bond भी बोला जाता है ठीक है भाई आगे चले यहाँ पर भी गलत लिखाए भाई SP2 से SP3 होता है यह तो चलो सही है तो final molecule में चाहे boron हो चाहे nitrogen हो दोनों का hybridization is SP3 SP3 change किस से हुआ SP2 से SP3 में हुआ ठीक है यह आपको याद करना है learn this this is hybridization in solid state हजारों बार question आयो है इस से अलग-अलग exam में चाहे advance हो चाहे जही mains हो you have to learn this this is hybridization in solid state इसको लिख लो यार अपनी copy में यह बहुत important है इसको एक बार लिख लो इसको एक बार लिख लो very important to write down in your notebook you have to learn this लिख लिया पक्का तो जब भी किसी भी मॉलिक्यूल को हम सॉलिड बनाते हैं तो other than long 3D structure मॉलिक्यूल जैसे graphite, diamond, सारे मॉलिक्यूल के दो ionic पार्ट बन जाते हैं cation और anion ठीक है तो जैसे PCL5 है जब इसको हम solidify करते हैं तो ये दो पार्ट में break हो जाता है, एक बन जाता है इसका cation PCL4+, और एक बन जाता है इसका anion PCL6- तो यह आपको याद होना चाहिए कि ये कौन से पार्ट में break हुआ है, cation कौन सा है anion कौन सा है, तो उसमें सवाल आ जाते है, structure of PCL5 in the solid state is exactly ये question है था 5 September Teacher's Day 2020 बीस वाली shift में, ठीक है ये किस नहीं है, बीस है यहाँ पे, तो जेही में 2020, 5 September को जो shift हुई थी, last paper last slot वाले जो paper थे उसमें ये question आये था, तो you have to learn this mostly बच्चे trigonal, bipyramidal mark करके आ जाते हैं, minus 1 खाके आते हैं 5 नुम्मर का नुकसान, जो याद करके answer is 1 आगे, ठीक है ज़ार, इसरल में ये सब मिलता है, आप सब अपनी DP ये set कर ले न, साड़े चार बज गई है, मैं 5 मिनिट का break ले रहा हूँ, 5 मिनिट के break के बाद मिलेंगे, है न, after 5 मिनिट break, और अब गाड़ी यहाँ से तेज भागेगी, ठीक है अब हम गाड़ी को यहाँ से सूपर तेज भगाने वाले हैं, है न, चलो चले भई, 5 मिनिट का break, आप सब की DP ये लग जानी चाहिए WhatsApp के उपर, फिर हम दुबारा मिलते हैं, 5 मिनिट में है न, अभी 4.25 हो रहे हैं, हम 4.30 पर मिलने वाले हैं, ठीक है, चलो 4.30 पर मिलेंगे लिख देता हूँ मैं यहाँ पर आपको चलो याद यह, 4.30 पर दुबारा मिलेंगे जिसको भी घूम क्या आना है, कुछ करना है, टैलना है, करना है, कर लो 4.30 पर दुबारा फोड़ा फोड़ी शुरू 5.30 पर दुबारा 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 6.30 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 पर दुबारा झाल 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 है झाल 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 है झाल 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 इसा क्यूं हुँआ टेंप्रेचर वढ़ाने से on an average, हर particle की velocity बढ़ गई, तो हमें क्या दिख रहा है, कि पहले अगर इतने particle थे इस velocity पे, इतने इस वाले graph में, तो अब particles बढ़ गए, जिनकी velocity इतनी है, तो on an average, हर fraction of particle की speed increase हो गई, तो T2 more than T1, है न, अलग-अलग speed अगर हम देखें, gas molecules की तो पहली होती है, average speed कैसे निकालते हैं, सारे molecules ले लो, उनकी speed ले लो, divided by total number of particles कर दो, formula क्या आता है, 8RT by pi M, M क्या है molar mass, R constant T temperature याद कर लेना इसको आप pressure volume में भी convert मार सकते हो, ठीक है तो average speed है, अलग-अलग molecule की particular temperature पे ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है तो U average is equal to this, pressure और density की term में भी निकाला जा सकता है ये भी आपको याद रखना है, direct question आते है pressure इतना है, density इतनी है, बताओ U average कितनी होगी निकल के आ जाएगी इस formula से ठीक है, फिर root mean square speed, सिर्फ formula हमारे ले important है, कैसे आया, we don't care ये इसका formula है, याद कर लो, PDF ले ले लेना याद कर लेना, समझने का कुछ भी नहीं है कैसे आया, not important from J means point of view, सिर्फ final formula important है, फिर अगला होता है, most probable speed under root 2RT by M, ठीक है तो 3 speed हमारे पास हो गई, U RMS ज़्यादा होती है, फिर mu average और फिर mu most probable, ये रिष्टा, ये speed ये इस पूरे revision का, जो हम states of matter का revision कर रहे है, ये इस पूरे revision का सबसे important part है इस से ज़्यादा important, इस chapter में कुछ भी नहीं है, ये PV is equal to NRT से भी ज़्यादा important है ठीक है nothing more, nothing is more important than this चलो, आगे जलते हैं तो, ये graph एक बार इससे question आया हुआ है, अभी question करा दूँगा आपको U most probable सबसे ज़्यादा फिर mu average सबसे ज़्यादा, मतब U, सारी मैं mu क्यों बूल रहा हूँ, और फिर U, RMS सबसे कम ठीक है ये उल्टा होगा इसका बताओ जरा, क्या रिष्टा था पहले हां में हां भर देते हो यार फटावट से, रिष्टा क्या निकला था RMS सबसे ज़्यादा फिर average फिर most probable, वो इस graph से भी दिख रहे हैं तो आपसे question क्या पूछेंगे इसको बोल देंगे A इसको बोल देंगे B और इसको बोल देंगे C mark करके, कि ये तीन अलग-अलग speed है इन में से B कौन सी होगी आपसे इसा पूछ लिया जाएगा जैसे इधर आया था identify the correct labels of A, B and C in the following graph 2020, 7 January, 2nd shift चार option दिये तो A वाली जो है वो सबसे छोटी speed है X axis पे सबसे left में है तो वो कौन सी होगी? most probable होगी B वाली उससे जादा तो वो average होगी और C वाली सबसे जादा तो वो RMS होगी answer हो जाएगा 4 answer क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा ठीक है? R.A.M. बिलकुल सही बात है root mean square more than average more than most probable राम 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 ठीक है? चलो अब हम आ गए है real gas पे तो ideal gas में और real gas में क्या अंतर होता है? ideal gas में हम volume को neglect कर देते हैं और दो gas के particles के बीच में ऐसा मानते हैं कि कोई भी interaction नहीं है बट real दुनिया में ये दोनों hypothesis false है जो molecules होते हैं वो volume occupy करते हैं और जो हमारे molecules होते हैं उनमें या तो attraction या repulsion का force होता है तो अब क्या करें? PV is equal to nRT तो fail हो गई इसको real world में कैसे apply करें? जैसे ही हम volume of the molecules लेते हैं तो हमको volume में कुछ correction करना पड़ेगा क्योंकि real gas के पास उस container में घूमने के लिए जगे कम है कम क्यूं है? मान लो मेरे पास ये block है एक particle है इसमें तो क्या वो particle पूरे container में घूम सकता है क्या बिना रोक टोक के? हाँ या ना में जवाब दे दो क्या ये gas का particle इस पूरे container में बिना रोक टोक के घूम सकता है क्या? हाँ या ना? हाँ या ना घूम सकता है अगर मैं यहाँ पे कुछ मार्बल्स डाल दूँ तो क्या अब इस पार्टिकल के पास कंटेनर में घूमने के लिए जगे कम हो गई क्या अब्विस सी बात है कुछ जगे इन मार्बल्स ने घेर ली रियल लाइफ में हर पार्टिकल खुद की एक वॉल्यूम रखता है तो टोटल वॉल्यूम जो घूमने के लिए हमारे पास थी वो वॉल्यूम मेरी कम हो गई तो एक्च्वल वॉल्यूम जो किसी भी पार्टिकल के पास अवेलेबल है घूमने के लिए वो आईडियल गैस की जो वॉल्यूम है उससे कम है तो हम volume correction की एक term लेके आते हैं wonder wall gas में चिसको हम बोलते हैं volume correction term मतलब जो free volume है घूमने के लिए vi वो total volume जो उस container की है minus जो volume उस gas ने occupy करी उसके बराबर है तो volume correction कैसे करेंगे pi vi is equal to nrt vi क्या है देखो free volume है vi तो vi को हम कैसे करेंगे यह actual volume है container की volume v minus एक volume correction का term जो हमने introduce कर दिया b के बराबर है तो अगर n particles है तो b की यह volume होती है मतलब b की value ऐसे calculate होती है b की value हमसे कभी calculate नहीं कराई जाती b की value question में दी जाती है तो यह formula याद करने की जुरत नहीं है अगर आपके पास एक से जादा mole है gas के या एक से कम है मतलब एक के अलावा तो volume correction हम कैसे करेंगे total volume minus number of moles into volume correction factor per mole तो इससे हमारे पास total correction आ जाएगा ठीक है तो b का unit क्या होगा बताओ ज़रा मिरे को जो b है उसका unit क्या होगा b का unit क्या होगा what will be the unit of b एक question आया हुआ है ऐसा अब बी का unit तो बता दो unit dimension नहीं बढ़ा गया बिलकुल सभी बात है liter per mole क्योंकि nb का unit volume के बराबर होना चीए तभी उसमें से मैं घटा सकता हूँ तो इसका unit हो जाएगा liter per mole अब हम कर लेते हैं pressure correction ठीक है excluded volume इसको core volume बोलते हैं ये constant होती है और हर gas के लिए अल्रेडी fixed होती है pressure correction हमें क्यों करना पड़ रहा है ये वाला पार्टिकल जब container से टकराने जा रहा था तो ये वाला पार्टिकल या तो इसको अपनी तरफ खीचेगा मतलब attraction का force लगाएगा या इसको और जोड से push करेगा मतलब repulsion का force लगाएगा बट कुछ तो करेगा या तो रोकेगा या ज़ादा जोड से भीजेगा तो हमको एक pressure correction की term भी यहाँ पे लानी पड़ेगी अगर ये नहीं होता अब ये attraction का case ही हम consider कर लेते हैं रिपल्शन को भूल जाते हैं अगर force of attraction यहाँ पे नहीं होता तो ये molecule जोड से टकराता comparatively ideal gas के case में तो ये तेजी से टकरा रहा था ठीक है तो वो attracted है सारी side से इस पे कोई फरक नहीं पड़ेगा पर जो टकरा रहा है वो से एक side पे attracted है तो हमको एक term add करनी पड़ेगी जिससे की जो real gas का pressure है वो ideal gas के pressure के बराबर हो जाए and that term will be a into n square divided by v square तो हमारी final equation क्या हो गई a gas के nature पे depend करता है हर gas के लिए अलग-अलग होगा हमारी final equation हो गई इसके बराबर p plus a n square by v square into v minus nb is equal to nrt यह नीचे चला गया यहां से इसको उड़ाओ nrt इसके बराबर हो गया nrt के बराबर हो गया इसको याद करना है ठीक है इसको क्या करना है इसको याद करना है p plus a n square by v square into v minus nb is equal to nrt we have to learn this आप से similar तरीके से a का unit भी पूछा जा सकता है तो जैसे हमने b का unit निकाला आप a का unit भी निकाल सकते हो ठीक है a का unit किसके बराबर होना चाहिए pressure के बराबर तो atm per mole square into liter square ठीक है तो atm liter square by mole square यह इसका unit हो जाएगा तो इसको wonder wall equation बूला जाता है या wonder wall gas equation बूला जाता है तो जैसा मैंने आपको बूला unit of wonder wall gas equation parameter a क्या होगा और आपसे यहाँ पर decimeter दिया हुआ है ठीक है तो decimeter को किस में convert करेंगे liter में तो decimeter की power 6 हो जाएगा ठीक है क्योंकि हमको उसको किस से करेक्ट करना है volume से करेक्ट करना है तो volume का unit क्या होता है decimeter cube उसका square है तो decimeter 6 answer 4 इतने easy easy question आते है तीक है इतनी बड़ी equation लिखने की बजाए scientist लोगों ने एक और जुगाड निकाला और वो जुगाड क्या था कि यार इतना सब कुछ लिखूंगा उससे अच्छा PV is equal to ZNRT कर देते हैं क्या कर देते हैं PV is equal to ZNRT PV real is equal to ZNRT जहां पे जो real gas का अलग behavior है ideal gas के comparison में उस अलग behavior को Z पूरा account में ले रहा है ठीक है तो PV real is equal to ZRT अगर एक मोल है gas का तो तो Z किसके बराबर हो गया PV upon RT के किसके बराबर हो गया PV upon RT के बराबर हो गया तो जब Z1 से जादा है इसका मतलब बताओ volume जादा occupy करी जारी है 22.4 लीटर से जादा अगर ideal gas होती अगर ideal gas होती तो वो STP पे 22.4 लीटर volume occupy करती तो अगर Z से जादा है 1 से जादा है अगर Z तो VM किस से जादा हो गया 22.4 से जादा और अगर Z less than 1 है तो VM किस से कम हो गया 22.4 लीटर से कम हो गया तो Z से हमको ये पता लग जाता है कि volume कितनी occupy होने वाली है तो अलग-अलग gas के लिए अलग-अलग diagram बनते हैं ठीक है इसमें दो type के curve आपको दिख रहे हैं एक type 1 ये अपना होता है किस के लिए H2 और He के लिए graph हमने किस किस में plot किया है Z versus pressure mostly gases के लिए दुनिया की 90% gases के लिए जैसे जैसे pressure बढ़ाता हूँ Z पहले तो कम होता है फिर बढ़ना शुरू होता है helium और hydrogen के अलावा अब समझते हैं इस graph को Z less than 1 का मतलब क्या है volume कम occupy हो रही है volume क्या हो रही है कम occupy हो रही है volume कब कम occupy होगी जब attraction का force लगेगा attraction का force लगेगा सारे particle एक दूसरे के पास आजाएंगे volume कम occupy करेंगे mostly gases में जैसे जैसे pressure बढ़ाते है initially attraction का force बढ़ता है फिर दीरे बहुत ज़्यादा पास आजाते तो repulsion का force बढ़ने लग जाता है तो initially क्या होगा z decrease होगा फिर बढ़ेगा ठीक है पक्का इसको बोला जाता है negative deviation किस से? ideal gas से यह ideal gas का graph है z is equal to 1 सारी gases H2 और He के अलावा negative deviation दिखाती है H2 और He इनके molecules में force of attraction की जगे repulsion लगता है शुरुवात से यह attract करते ही नहीं है तो यह positive deviation दिखाते हैं यह क्या करते हैं? positive deviation दिखाते हैं तो H2, He positive deviation बाकी सब negative deviation ठीक है? z is equal to pvm by rt तो compressibility factor versus pressure का graph z1 है तो temperature प्रेशर पे depend दी नहीं करता exceptional behavior H2 और He का इन gases के लिए z1 से ज़ादा है repulsive forces dominate करती हैं तीसरा case जब z less than कम है H2 और He के लिए तो almost zero ही है ठीक है? molecules बहुत छोटे हैं size में wonder wall forces बहुत weak होंगे यह non polar होते हैं तो dipole-dipole interaction इनके लिए नहीं present है तो यह repulse करते हैं मतलब repulsion का force dominate करता है तो यार J.Mains में question आये था आपको इसमें क्या याद होना चाहिए? दो चीजें mostly gases का कैसा deviation होता है? negative deviation होता है positive deviation किसका होता है? H2 और He का एक mathematical question 2021 में आये था आपसे बोला गया है कि एक gas obey करती है P Vm minus B is equal to RT को अच्छा value क्या होगी? del Z by del P की at a constant temperature अगर वो value XB by RT है तो X की value निकालो ठीक है Z क्या होता है? चलो एक बार इसका answer करो देखते हैं आपको कितना आता है थोड़ा सा tougher side का question है अब बच्चे ने पहले answer लिख दिया क्योंकि नीचे लिखा हुआ है ऐसे मत करो solve करो solve करके देखो Z मेरा होता है PVM by RT इस question की trick क्या है? सबसे पहले आपको Z को pressure के corresponding differentiate करने के लिए वो term बनानी पड़ेगी Z की pressure के relative तो वो कैसे करेंगे? इस equation को खोल के लिखते हैं PVM minus PB is equal to RT अगर मैं यहां पे RT को divide कर देता हूं तो क्या होगा? PVM by RT minus PB by RT is equal to 1 बहुत बढ़िया अगर मैं PB by RT को उधर ले जाता हूं तो क्या होगा? तो यहां से minus 9 हटेगा और equation बन जाएगी PVM is equal to 1 plus PB by RT मेरे को क्या करना है? temperature को constant मानते हुए partial differentiation करना है Z का P को नीचे रखते हुए क्या यह Z है क्या? यह Z है is equal to 1 plus P into constant constant क्या है? B by RT अब इसका differentiation कर दो तो अगर मैं यहां पर डेल लगाऊं नीचे डेल पी लगाऊं यहां पर डेल लगाऊं नीचे डेल पी लगाऊं यहां पर डेल लगाऊं यहां पर डेल पी लगाऊं तो यह क्या हो जाएगा? डेल Z by डेल पी तो मेरे को निकाल नहीं है keeping temperature constant डेल Z बाई डेल P तो मेरे को निकाल नहीं है keeping temperature constant तो 1 का differentiation कितना? 0 डेल P इंटू constant अपॉन डेल P ये कितना? प्लस C तो फाइनली मेरे पास क्या निकल के आ गया? डेल Z बाई डेल P keeping temperature constant is equal to 1 इंटू B अपॉन R T तो आंसर कितना हो गया? 1 के जितना हो गया? तो ये question जो आये था this was purely mathematical ये क्या था? purely mathematical question था इसमें पर हमको पता क्या होना चीए? कि Z is equal to PVM by RT उसके बाद सिर्फ जगलरी करनी थी mathematics की तो ये question हो जाता अब ये question ऐसा है जो rank दिलाता है तो दिमाग open रखके करेंगे तो हो जाएगा तो यार हमारा states of matter का revision हो चुका है अब 5 minute का break 7 बज़ के 10 minute पे दुबारा मिलते हैं तो आगे बड़ें चलो ब्रेक लो भाई 5 minute का very important break लेना इस ज़रूरी चीक है 10 minute नहीं 5 minute 7 बज़ के 10 minute पे दुबारा मिलेंगे करेंगे 1 अब 5 9 10 11 11 12 13 14 15 झाल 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 हलो बच्चों, क्या हल चाल है? झाल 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 मिलेगा वो atom होगा ऐसा डल्टन ने बोला था उसके बाद उन्होंने बोला कि सेम element के सारे atoms identical होते हैं उनकी shape size mass volume सब कुछ उनका identical होता है different elements के जो atoms होते हैं उनकी properties different होती मतलब उनका shape size और volume उनका different होता है ऐसा डल्टन ने atoms के बारे में सबसे पहले बताए था ठीक है तो डल्टन की atomic theory गलत हो गई थी यह आपको already यादे क्योंकि atom जो होता है वो सबसे छोटा particle नहीं होता है atom को भी हम divide कर सकते हैं protons neutrons and electrons में ठीक है तो पार्थ कुमार आ चुके हैं बोल रहे है हाई सर तो सब लोग हमारे students भी है regular कुछ students ऐसे भी हैं जो regular classes में होते हैं और YouTube में भी होते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम देखेंगे जब Dalton की atomic theory हम लोग पढ़ चुके हैं उसके बाद हम पढ़ेंगे atomic mass unit के बारे में atomic mass unit क्या होती है atom का जो mass होता है वो बहुत कम होता है बहुत कम one gram के comparison में बहुत कम तो वहाँ पर atoms के mass को measure करने के लिए या atoms के अंदर जो particle होते हैं proton, neutrons and electrons उनको measure करने के लिए एक नई unit बनाई गई जिसका नाम है atomic mass unit यह क्या है mass की ही एक unit है जैसे कि mass को gram में measure करते हैं, kilogram में measure करते हैं, क्युवेंटल में measure करते हैं और tons में measure करते हैं उसी type से atomic mass unit जो है वो नई type की unit है जो की छोटे particles का mass measure करने में या उनका mass लिखने में use की जाती है तो definitely mass की unit है तो gram के साथ इसका relation जरूर होगा तो वन ग्राम जो होता है वन पॉइंट सिक सेवन इंटू 10 डेस पाउर माइनस 24 वन एम यू जो होता है वन पॉइंट सिक सेवन इंटू 10 डेस पाउर माइनस 24 ग्राम की क्वल होता है ठीक है this is the relation between mu and gram आप देख सकते हैं ग्राम के कंपरिजन में mu कितना छोटा है 10 डेस पाउर माइनस 24 इतना बड़ा इतना बड़ा डिफरेंस है mu and gram में तो बहुत छोटे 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 प्रेंटिकल्स जो होता है 10.02 इंटू 10 डेस पाउर 23 के इकवल होती है अप्रोक्स ये वेल्यू इसके इकवल होती है ठीक है और इसे बोला जाता है अवे गेट्रो नंबर यहां जो आपके सामने नंबर लिखा गया है इस नंबर इस कॉल्ड अवे गेट्रो नंबर और उसको हम na से रिप्रेजन करते है ठीक है अब एक इंड्रो नंबर क्या होता है यही वो नंबर है जो एक मोल को रिप्रेजन करता है और कहां से आया है यह नंबर सिंपल सी बात है कार्बन 12 का 12 ग्राम लिया गया carbon 12 मतलब carbon का 12mul isotop लिया गया और उसका 12g ले लिया 12g carbon ले लिया और उसमें जितने atoms थे उसको 1mol बोला गया तो 12g carbon में 6.02 x 10.23 atoms होते हैं और इसी को scientist लोगों ने बोल दिया कि ये 1mol होता है तो 1mol क्या है basically 1mol एक number है जिसकी value इतनी होती है तो अगर मैं आपसे पूछू कि 1 dozen कितना होता है what is one dozen तो आप लोग क्या बोलेंगे फटा फटा फट आंसर बताए वन डोजन क्या होता है what is one dozen तो आप लोगों का अंसर होगा जल्दी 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 कमेंट करें फटा फट तो आपसे बोले कोई की one dozen बनानाज लेकर आजाएंगे तो इसी टाइप से आपसे कोई बोले कि one mol बनानाज लेकर आओ कितने बनानाज लाओगे 6.02 x 23 बनानाज तो basically one mole एक number होता है जिसकी value इतनी बड़ी होती है ठीक है जैसे one century hundred के equal होता है और one dozen 12 के equal होता है उसी type से one mole जो होता है इतना बड़ा number होता है ठीक है mu को कैसे find किया गया है आपके मन में question आ रहा होगा कि mu की value कहां से निकाली गई तो बहुत basic सी definition है one 12th mass of an atom of carbon 12 जो carbon 12 atom होता है उसका mass को one 12 से multiply कर दिया है और उसकी value आई उसी को one mu बोला गया है ठीक है तो यह चीजें आपको याद रखनी है one mole क्या होता है mu क्या होता है gram में कैसे convert किया जाता है and this one by 1.6 into 10 to the power minus 24 जो होता है वो na के equal होता है na को alligator number बुला जाता है ठीक है तो यहाँ पर complete calculation उसकी show भी हो चुकी है ठीक है और one gram को na into mu भी हम बोल सकते हैं क्योंकि one mu जो होगा na by one gram के one divided by na के equal होगा mu को represent करने का एक और तरीका है mu को लोग directly u भी लिख देते हैं u मतलब mu ही होता है unified mass जिसे बोला जाता है ठीक है अब one mole हम आपको अल्रेडी बता चुके है one mole एक बड़ा सा number है जिसको कहां से find किया गया है carbon 12 के 12 gram के जितने atom से उसको one mole बोला गया है तो इसको हम जरूर याद रखें अब इसको देखकर डरे नहीं जिसे ये चूहा है चूहा दिख रहा है सबको ऐसे बैठ गया है कि इतना बड़ा number क्या करूंगे इसका कुछ नहीं करना है बहुत आसान है अगर mole concept आपको difficult लगता है तो आज के बाद नहीं लगेगा मेंस के एकजाम में जो भी क्योशन आएगा डिफिनेटली आपसे solve हो जाएगा ठीक है तो आपको कभी भी one mole concept difficult नहीं लगेगा ऐसे नहीं बेटना है आपको एकदम खुश होकर बेटना है क्योंकि mole concept है बिलकुल आसान तो यह बड़ा सा नंबर है देखकर इसको बिलकुल डरे नहीं अब मोल्स की calculation होती है बहुत सारी अलग अलग तरीके हैं मोल्स को find करने के लिए तो कैसे कैसे find किया जाता है अगर आपको number of particles पता है और मोल्स पूछे जाए तो क्या करेंगे आप उसको अवेगेड्रोस नंबर से डिवाइड कर देंगे अवेगेड्रोस नंबर मतलब एन जिसको उमने बोला था 6.02 इंटू 10 डेस पावर 23 तो अगर मैं आपको number of particles प्रोवाइड कर दूँ particles में क्या क्या हो सकता है atoms भी हो सकते है molecules भी हो सकते है अगर वो सारी चीजे में आपको प्रोवाइड करूँ तो उनकी मोल्स आपको निकालने हैं तो क्या करेंगे आप उसको एने से डिवाइड कर देंगे तो एक सिंपल सा question क्या जाएं find find number of moles find number of moles in 12.04 into 10 days power 23 molecules of nitrogen gas n2 मतलब nitrogen gas तो nitrogen gas के हमारे पास इतने सारे molecules हैं 12.04 into 10 days power 23 molecules हैं तो उसके अंदर कितने moles of nitrogen होंगे फड़ा फड़ बताएं कितने moles of nitrogen होंगे ठीक है कुछ students comment कर रहे हैं sir last time पर यही चप्टर आप पढ़ा रहे थे तब जहीं का exam postpone हो गया था और फिर कुछ student बोल रहे हैं अब postpone नहीं होगा तो बिलकुल सही बात है भया अब postpone नहीं होने वाला है जही का exam तो इस बार तो 99 पार जाना है इसलिए डटे रहें जब तक series चलती रहें revise करते रहें definitely आप 99 पार जाने वाले है एक अच्छी NIT आपको मिलने वाली है तो लोगों के answer आ चुके है 2 is the correct answer लोग ऐसा बोल रहे हैं तो moles को हम generally small n से represent करते हैं और यहां देख सकते हैं में number of molecules known है उनके moles निकालने हैं तो moles क्या हो जाएगा number of molecules number of molecules divided by अवेगेडरो number that is na और na की value सबको याद है तो number of molecules है 12.04 into 10 dash power 23 और divided हो जाएगा 6.02 into 10 dash power 23 तो that will be equal to 2 moles तो correct answer हो जाएगा 2 moles तो अगर nitrogen gas के इतने सारे molecules होंगे तो इसके अंदर कितने moles होंगे 2 moles होंगे सब लोग आसानी से fine कर सकते हैं तो first formula सबको समझ में आ चुका है इसके बाद second formula यहां लिखा हुआ है moles fine करने का अगर किसी भी मेरे पास 28 gram nitrogen gas है तो कितने moles हैं तो कैसे आप find करेंगे given mass of substance in gram divided by molar mass molar mass हमेशा gram में होता है तो जितना substance का mass है उसको उसके molar mass से divide कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा आपको मिल जाएगे मोल्स सीखें एक सिंपल क्योशन किया जाए नाइट्रोजन गैस का ही कर दें फाइन नंबर ओफ मोल्स कि इन ट्वंटी एट ग्राम ओफ एंट्टू गैस फट इसको सॉल्ल कर दें नाइट्रोजन गैस है अब मोल्स कैसे फाइंड किया जाता है जितने भी एटम से सबका अच एड़ कर दो और उसके पीछ से ग्राम लगा दो तो मोल्र मास मिल जाता है जिससे नाइट्रोजन के वन एटम का मास 14 एम्यू होता है और वन मोल आटम्स का 14 ग्राम होता है तो आप आप कर सकते हैं इसको फटापट ठीक है जल्दी जल्दी क्विक सॉल करें जबरदस तरीके से आज हम जा रहे हैं 90 पार 99 पार ठीक है तो मोल्स विल बी इक्वल टू गीवन मास कितना मास गीवन है मैं सबस्टां नाइटरोजन गास का मोलर मास हम कैसे करेंगे नाइटरोजन गास के अंदर धो नाइटरोजन अटम्स हैं बी खिवन मास कि तो मोल्स के क्विक्वल होगे वन 16 के इक्विल होगे हैं बिल्कुल आसान है, सब लोगों ने correct answer किया है, ठीक है तो दो concept, दो formula हमने सीख लिया है, moles निकालने के, from the given particles and from the given mass of the substance, इसके बात, third formula आता है, volume of the gas at STP condition in liters divided by 22.4 liter, जो होगा, वो moles की quality, कोई gas है हमारे पास, कोई भी gas हो, जैसे oxygen gas, nitrogen gas, hydrogen gas, gas, ammonia gas, carbon dioxide gas, कोई भी gas है, वो STP condition पर है, standard temperature and pressure condition पर है, उसमें temperature क्या होता है, pressure क्या होता है, यह आप already जानते हैं, ठीक है, अभी अपने states of matter में देखा है, तो STP condition में temperature, pressure and temperature, pressure क्या होता है, जरूर फटा-फट कमेंट करके बता है, मुझे, सब लोग बताएंगे, STP condition में pressure and temperature की value क क्या होती है, क्या temperature 0 degree centigrade होता है, या 1 degree होता है, या 25 degree centigrade होता है, pressure कितना होता है, 1 bar, 1 ATM, या 10 bar या और कुछ, फटा-फट बताएंगे, comment करके, तो उसके बाद हम quick, एक question, इसके उपर solve करना सीख लेंगे, तो gig only gas के लिए valid है, third formula is the only valid for gas, और gas भी कौन सी, जो STP condition है, condition पर है, औ और उसका volume हम liters में निकालेंगे, और उसको हम 22.4 से divide कर देंगे, तो हमें मिल जाएंगे gas के moles, ठीक है, बहुत बढ़िया, तो बहुत सारे student बोल रहे है, one bar जो होगा वो pressure होगा, and temperature is 25 degree centigrade बोल रहे है, कुछ लोग, कुछ लोग 0 degree centigrade बोल रहे है, ठीक है, तो फड़ा-फड द ठीक, तो STP condition पर volume of the gas अगर आपको given है, लीटर में, उसको 22.4 लीटर से हम divide कर देंगे, तो क्या मिल जाएगा आपको, gas के moles मिल जाएंगे, तो अगर मेरे पास 44.8 liter CO2 gas है, तो moles कितने होंगे, यह आपको बताना है, how many moles will be there, how many moles will be there, फटा-फट बताएं, quick, जल्दी से, और ली solve कर सकते हैं, बहुत आसान, एक line का question, फटा-फट बताएं, फटा-फट आंसर करें, तो अलग-अलग students, STP condition का अलग-अलग answer कर रहें, तो, कुछ लोग 0 degree centigrade बोल रहे हैं, और कुछ लोग 25, 27 degree centigrade बोल रहे हैं, पहुत बढ़िया, आंसर सबका correct है, STP conditions यहां लिखे देते हैं, STP conditions जो होती है, 1 bar pressure होगा, और 273 Kelvin temperature होगा, ठीक है, इसको ध्यान रखें, जरूर, 1982 के बाद, STP condition की definition यह है, sun या year 1982 जो था, उसके बाद, STP conditions को थोड़ा सा change कर दिया गया है, पहले यहां 1 ATM हुआ करता था, लेकिन 1982 के बाद उसको 1 bar कर दिया गया है, तो 1 bar pressure, 273 Kelvin जो होता है, यहां पर temperature होता है, STP conditions होती है, अगर हमें यहां moles निकालना है, तो moles क्या होगा, gas का volume लिखेंगे हम liters में, that is equal to 44.8 liters, हमें given equation में, और उसको 22.4 liters से हम divide कर देंगे, तो gas के जो moles होंगे, वो 2 moles होंगे, ठीक है, clear, बहुत बढ़िया, तो आप एक difficult सव करना चाते हैं, क्या थोड़ा सा difficult question है, are you ready for the simplest, and after that difficult question, अब यह simple simple question हमने solve किये, मोल के, तीनों concept यहां पर involved हो चुके है, मोल के, यह तीन formula अगर याद हैं आपको, यह समझ में आते हैं, तो मोल की calculations आप आसानी से कर सकते हैं, थोड़ा सा difficult question, are you ready, सब लोग तयार हैं, बहुत बढ़िया, तो अब स्टार्ट करते हैं, very very simple question, atomicity की definition लिखे भी हो, उसको बाद में पढ़ेंगे, पहले एक question कर लेते हैं, थोड़ा सा difficult हैं, लेकिन ज्यादा difficult नहीं है, how many, how many liters of N2 gas present at STP in 56 gram end, फटा फटा बता है, how many liters of nitrogen gas present in 56 gram of nitrogen, चल्दी से answer करें, quick, थोड़ा सा difficult question है, use किसका होगा, वही concept use करेंगे, जो अभी अभी हमने पढ़े थे, सबसे पहले, ध्यान रहे, एक बात का, फटा फट एक बात का ध्यान रखे, वीडियो को शेर करें, और like वाइट ठोक दीजिए, फटा फट से, like ठोकने का कोई पैसा नहीं लगता है, तो फटा फट ठोक द बना है, तभी तो बढ़ सकते हैं, ठीक है, तो सब लोग बताएंगे, कितने लीटर्स हैं यहाँ पर, 22.4 कुछ students answer कर रहे हैं, कुछ लोग 44.8 answer कर रहे हैं, कुछ लोग 89.6 answer कर रहे हैं, जल्दी से, quick, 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 फटा फट सोचते जाएं और answer करते जाएं, लाइक करें फटा फट वीडियो को, और हम answer find करते हैं, बहुत बढ़िया, तो बहुत सारे answer, हमारे पास आ चुके हैं, 44.8, 90% जनता जो है, 44.8 answer कर रही है, तो देखें बच्चों, आपको यहाँ पर दो steps करनी पड़ेगी, हमें weight दिया गया है, गैस का, और liters पूछे गए ह STP condition पर, तो weight से हम पहले moles निकालेंगे, और moles से हम liters निकालेंगे, ठीक है, तो सब को पता है, moles is equal to given mass, given mass in grams divided by molar mass, यह होता है, first formula, इसका use हम यहाँ करेंगे, तो moles कितने हो जाएंगे, सब लोग देख सकते है, moles will be equal to 56, और molar mass nitrogen gas का कितना होता है, एक nitrogen atom 14 होता है, दो nitrogen atom 28, तो moles हो जाएंगे, 2 moles, nitrogen के 2 moles होते हैं, और दूसरा formula हमने moles का पढ़ा था, volume, volume को हम V से represent कर रहे हैं, volume in liters at STP condition, divided by 22.4 liters से हमें moles मिल जाते हैं, यह formula हमने, अब यह भी पढ़ा है, तो moles की value में already known है, there are 2 moles and volume at STP condition will be equal to 22.4 into 2, that is, that will be equal to 44.8 liters, ध्यान रहे, volume जोगा, वो liters में होगा, क्योंकि, यहां liter होता है, लीटर को multiply करेंगे, तो volume will be in liters, तो सब लोग confident है, mole की सारी calculation कर सकते हैं कि नहीं, किसी भी type की, तो maximum students ने correct answer किया था, बहुत बढ़िया clap for yourself, आज के बाद आपको mole कभी difficult नहीं लगेगा, आज के बाद mole आपको कभी difficult नहीं लगेगा, अब बात करते हैं, next topic that is called atomicity, यह atomicity का मतलब क्या होता है, सब को देख के पता चल रहा होगा, atomicity मतलब atoms related है, and that is simple to the number of atoms in a molecule, number of atoms in a molecule, एक molecule में कितने atoms हैं, उसको हम बोलेंगे, atomicity, जैसे की nitrogen gas है, उसके अंदर कितने atoms है, nitrogen gas का एक molecule होता है, N2, तो number of atoms जो होंगे, वो atomicity के equal होंगे, तो atomicity कितने हो जाएगी, 2 के equal, क्योंकि एक molecule के अंदर 2 nitrogen atom होते हैं, N3 की atomicity निकाली जाए, तो 3 hydrogen है, और 1 nitrogen है, तो atomicity 4 हो जाएगी, H2SO4 की atomicity निकाली जाए, तो 2 hydrogen है, एक sulfur है, 4 oxygen है, तो that will be equal to 7, ठीक है, तो atomicity जोगी इसकी 7 के equal होगी, clear? Atomicity मतलब atom की city नहीं होता है, atomicity मतलब number of atoms इन्हें molecule के बराबर होता है, तो एक और difficult question कर लें, एक और difficult, एक और difficult कर लिया जाए क्या? बिल्कूल, बिल्कूल, हमने easy question करें, moderate किया, अब difficult का number है, अब difficult question हम solve करेंगे, ठीक है? तो यहाँ लिख दूस question को, यहाँ लिख दिया जाए question को, फटा फट, बहुत बढ़िया, तो यहाँ लिखा जाएगा question को, find number of atoms, find number of atoms in 98 gram H2SO4, कितने atoms होंगे? फटा फट आंसर करें, moles का use यहाँ करना पड़ेगा, atomicity का use यहाँ करना पड़ेगा, और उसके बाद आप लोग लेकर आएंगे, एक धम करेक्त आंसर, तो जल्दी से solve करें, फटा फट, बहुत बढ़िया, जबरदस सरीके से answer कर रहे हैं, सब लोग एक के बाद एक धड़ा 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 अंसर आ रहें, करेक, टरर्यक, करेक, बहुत बढ़िया चंदन ने बोला है na atoms होंगे अवे गिड्रू नंबर के इक्वल होंगे कितने atoms होंगे I am not asking about the molecules I am asking about the atoms कितने atom होंगे H2SO4 है जल जला acid है सबको याद है तो 98 gram acid ले लिया है कितने atoms हमें मिलने वाले हैं बहुत बढ़िया शंकर गुपता का अंसर है शंकर विश्रा का अंसर है 7 into Na कुछ लोग बोल रहे है na atoms होंगे कुछ लोग बोल रहे है 7 into Na तो एक बार सोच लीजिए मैंने atoms पूछा है कुछ लोग 7 बोल रहे है घ्यांद रहे 7 और 7 into Na दो अलग-अलग चीज़े हैं कन्फ्यूज नहीं हो 7 answer कर रहे हैं एक बार चेक कर लीजिए क्या आपका अंसर सही है बहुत बढ़िया maximum students अब correct answer की तरफ पहुंच चुके हैं तो हम लोग इसको अब solve करने वाले हैं तो number of atoms find करने हैं हमें तो हम क्या करेंगी सबसे पहले atomic city लिखेंगे atomic city कितनी है इसकी atomic city 7 के equally 7 का मतलब एक molecule के अंदर 7 atoms है तो number of molecules आप निकाल सकते हैं कैसे कैसे निकालेंगे देखो moles is equal to number of molecules number of molecules divide by na के equal होता है अभी अभी हमने पढ़ा है देख लीजी moles is equal to number of particles divide by Avogadro's constant यहां हमने calculation भी करी थी nitrogen gas के लिए right तो अगर यहां देखें moles is equal to number of molecules divided by na तो number of molecules हमें नहीं पता है हमें number of molecules नहीं पता है तो number of atoms हम नहीं निकाल पाएंगे अब हमें number of molecules निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा moles निकालने पड़ेंगे और moles कैसे हम निकालेंगे 98 gram से तो moles is equal to given mass divided by molar mass का यूज हम यहां करेंगे given mass divided by molar mass का यूज करेंगे given mass is 98 gram and H2SO4 का molar mass जो होता है वो भी 98 gram होता है hydrogen 1 होता है sulfur 32 होता है और oxygen जो होता है वो 16 होता है तो अगर इसका molar mass find किया जाए है H2SO4 का तो 1 plus 32 plus 4 into 16 करेंगे तो 98 के equal होगा तो 98 molar mass होता है divide कर देंगे तो 1 mole हमारे पास आ जाएगा तो अब 1 mole हमारे पास आ चुका है इसकी value हम यहां पूट कर देंगे तो number of molecules कितने हमें मिल जाएंगे number of molecules will be equal to number of molecules will be equal to 1 into NA यह number of molecules होंगे यह number of atoms नहीं होंगे ध्यान रहे number of atoms नहीं है यह number of molecules हैं आपको number of atoms पूछा गया है तो atoms क्या होंगे एक molecule के अंदर 7 atom है तो NA molecule में कितने हो जाएंगे 7 into NA तो this is the correct answer के 7 into NA is the correct answer तो यह था difficult question अब हम बात करेंगे gram atomic mass की तो gram atomic mass क्या होता है simple सी बात है one mole atoms का mass होता है जो एक atom का mass mu में लिखा जाता है और one mole atom के mass में mu को हटा के gram लगा देंगे जैसे कि hydrogen का one atom जो होता है वो one mu mass रखता है और one mole hydrogen atom ले ले लेंगे one mole hydrogen atom ले लेंगे तो उसका mass हो जाएगा one mu into NA तो mu into NA जो होता है one gram के इकोल होता है इसलिए यह one gram हो जाएगा simple सी बात है तो gram atomic mass मतला one mole atom का mass ठीक है जिसको हम simple तरीके से कैसे find करेंगे जो एक atom का mass mu में होता है उसका mu हटाओ gram लगा दो तो वो gram atomic mass हमें मिल जाएगा ठीक है तो फटा फट एक question और आ चुका है यहाँ पर relative atomic mass of calcium दिया गया है relative atomic mass क्या होता है यह basically एक atom के mass को represent करता है अगर किसी भी atom का relative atomic mass दिया गया है तो उस number के पीछ आप mu लगा दें तो एक atom का mass मिल जाएगा जैसे calcium का relative atomic mass 40 है तो उसका ग्राम atomic mass कित्रा होगा 40 ग्राम होगा एम यू हटा के ग्राम लगा दो तो ग्राम atomic mass मिल जाता है ग्राम एक मास मतलब one mole atom का mass मिल जाएगा ठीक है अब पूछा गया है mass of 2000 calcium atoms in gram यह calculation आपको अब करनी है फटा फट इसको करें बहुत आसान बहुत आसान प्रेक्षा बोल रही है सर्मोल कंवर्जन का चार्ट बता दीजी तो बेटा जो अभी हमने question किये थे वह चार्ट के बेस्ट भी ही थे तीन formula मोल्स के याद रखें बस अगर आपको atoms दिये गए हैं number of molecules दिये हैं तो पहले मोल्स निकालें फिर सकते हैं मोल्स से अगर मास दिया गया है तो पहले मोल्स निकालें उससे volume भी आप निकाल सकते हैं उसे atoms भी निकाल सकते हैं तो इस तरीके से आप एक formula से दूसरे formula में jump कर सकते हैं कोई difficult बात नहीं है ठीक है तो मास ओफ 20 मास ओफ 2000 केल्शियम एटम का मास आपको निकालना है तो वाट विल बी दक करेक्ट अंसर 2000 केल्शियम एटम से उनका मास आपको ग्राम्स में फाइन करना है बहुत आसान है बच्चों वन केल्शियम एटम वन केल्शियम एटम इस एक्वल टू 40 M U ठीक है तो 2000 केल्शियम एटम्स का मास कितना हो जाएगा 40 into 2000 AMU नो डाउट एक एपल का मास 100 ग्राम होता है तो 2000 का कितना होगा 2000 into 100 उसी टैप से वन केल्शियम एटम 40 M U होता है तो 2000 केल्शियम एटम्स कितना होगा 40 into 2000 M U अब क्रेश्चन में जो आंसर पूछा हुआ है ग्राम्स में पूछा है तो ग्राम्स में कनवर्ट करना है तो 40 into 2000 M U है और 1 M U is equal to 1.67 into 10-24 ग्राम्स होता है हमने स्टार्टिंग में याद किया था चप्टर के याद है सबको यहां देखिए 1 M U is equal to 1.67 into 10-24 ग्राम्स होता है ठीक है तो यहां हमने इसका यूस कर लिया है तो अब इसको हम आसानी से solve कर सकते हैं इसको solve किया जाएगा 1.328 into 10-19 ग्राम्स के equal होगा ठीक this is the correct answer बहुत बढ़िया average atomic mass की बात करेंगे अब nature में जो हमें atoms मिलते हैं वो कभी भी एक जैसे नहीं होते हैं उनके isotopes भी होते हैं जैसे chlorine मिलेगा तो chlorine का 35 M U वाल isotopes भी मिलेगा 37 वाला भी मिलेगा तो अगर हमें आहां पर average atomic mass निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे कि उस कोई भी आइसोटोप है वो nature में कितना मिलता है percentage wise into atomic weight divided by 100 कर देंगे तो average atomic mass मिल जाएगा ठीक है जैसे कि यहां simple equation है simple simple question है the natural sample of chlorine contains 75% Cl35 मतलब chlorine का एक isotope 35 M U वाला उसका 75% होता है nature में जो total chlorine है उसमें से 75% 35 M U वाला होता है एक का content 75 एक का 25% average atomic mass निकालना है कैसे निकाला जाता है average atomic mass को यह बार से प्रिजेंट कर देंगे first वाले isotope का mass into उसका percentage plus दूसरे वाले isotope का mass into उसका percentage divided by अगर तीन isotope होंगे तो तीसरे वाले का भी add कर देंगे चार होंगे तो तीसरे वाले चोथे वाले का भी add कर देंगे divide by 100 कर देंगे तो average atomic mass मिल जाए यहां पर first isotope है वो chlorine 35 है तो तो एवन की जो value होगी वो 35 MB हो जाएगी x1 की value 75 हो जाएगी second वाला जो isotope है वो यहां है और यह इसका mass 37 है और इसका 25% है यह हो जाएगा 37 into 25 divided by 100 हम इसको कर देंगे तो that will be equal to 35.5 MU यह average atomic mass होता है chlorine का तो आपने देखा भी होगा जब हम chlorine का mass लिखते हैं molar mass find करने के लिए तो हम इसी का use करते हैं ठीक है ठीक तो ऐसे questions आसानी से men's के exam में पूछे जासेते हैं molecular mass कैसे find करते हैं सारे atoms का mass add कर दो जैसे H2SO4 का भी हमने किया था H2SO4 में hydrogen के one atom का mass 1mv होता है 2 hydrogen थे 2 से multiply कर दिया एक sulfur 32 gram 32 होता है और oxygen जो होता है 16 होता है चार oxygen थे तो 4 से multiply कर दिया था तो इस तरीके से हमें molar mass molecular mass मिल जाएगा और molar mass निकालना होता है तो simple सी बात है molar mass मतलब one moles at molecules का mass तो molar mass जोगा वो 98 gram के वरापर हो जाएगा now come to the vapor density vapor density क्या होता है density तो आप सबने सुना होगा density होता है mass divided by volume लेकिन vapor density क्या होता यह क्या है यह नई चीज है कैसे हम इसको find करते हैं तो vapor density होती है density of the gas यह dense vapor के लिए defined है मतलब gases के लिए defined है density of the gas divided by density of hydrogen अगर हम कर देते हैं तो हमें मिल जाती है vapor density ठीक है hydrogen की जो density होती है और gas की जो density होती है उससे हम vapor density directly लिख सकते हैं molar mass of the gas divided by 2 इससे हमें vapor density direct मिल जाएगे ठीक है क्योंकि density of gas होती है ideal gas के लिए MP by RTK equal होती है MP by RTK equal होती है और hydrogen gas का molar mass 2 के equal होता है और pressure और temperature यहां पर same assume करेंगे तो density of gas लिखेंगे तो pressure temperature कट जाएगा hydrogen के साथ और उपर बच जाएगा mass of the gas और नीचे बच जाएगा mass मतलब molar mass of the gas और नीचे बच जाएगा 2 क्योंकि hydrogen का molar mass होता है ठीक हो अब एक को और question है आपके पास फटा-फट इस question को कर दें वाट इस नंबर ओफ atoms and molecules in 112 liter of ozone gas O3 gas है यह oxygen नहीं O3 gas at STP फटा-फट इसको अंसर करें क्या तू फोड़ेगा फटा-फट बताएं सब लोग क्या तू जेएग मेंस का एक्जाम फोडने वाले हो तो इस question को फोड़ दीजिए फटा-फट से कि ऊेगा है क्या तो इस सब़से हैं क्या मैंस च acted बटाओ find़ के है लोग miej टू में मुटवश़े जेजिए क्वें बताओक तू देएक पासस्च फेसा में closest ूँचर इसन डो दोड़ में लोग क्या दो शुबथ़िख पाससARTब्स फ हLion शुबं सेनिक आंसर आया 15 इंटू एने नमबर आटम्स और नमबर आफ मोलिक्यूल्स आपको दोनों फाइंड करने वेरी गुड़ बहुत बढ़िया वंच गर्ग 15 एने एंड 5 एने बहुत बढ़िया तो सब लोग करेक्ट आंसर कर रहे हैं देखो को Mais TV the gas condition पर गास है तो मॉल्स विल बी इक्वल त्रूव वन टू डिवाइवाइद राइट वइंस ये हो जाएंगे मॉल्स ओर अद्तू न आटम सक्ई Luisachay आइनक्य शूद्वियंक्या कि आनम स्क्शय musti अ क्या शू एटम सब्सपी इंटो मोलीक्यूल स्था तो यहARS कितनी है अब बात करेंगे empirical formula यह empirical formula क्या होता है यह simplest ratio होता है atoms का जैसे की H2O2 लिखा गया है H2O2 होती है hydrogen peroxide इसके अंदर 2 hydrogen atom है 2 oxygen atom है तो इनका simplest ratio होगा 1 is to 1 हो जाएगा तो इसका empirical formula होगा HO के equal हो जाएगा तो यह होता है empirical formula यह होता है molecular formula molecular formula exact number of atoms का ratio होता है और empirical formula simplest ratio होता है ठीक है अब बात करेंगे reactions की unitary method लगाएगे हम reactions की और moles के बीच में relation निकालेंगे खेक है तो सबसे एक basic reaction लिख जाता हूँ a moles of a plus b moles of b react करेंगे तो c moles of c produce करते हैं यह reaction है तो unitary method में किस तरीके से related होते है small a small b and small c जो होते हैं वो क्या होते हैं stoichiometric coefficient होते हैं तो moles of a reacted capital a or capital b reactants है और capital c product है तो a के कितने moles react करेंगे divided by a मतलब stoichiometric coefficient of a will be equal to moles of b reacted b के कितने moles react करेंगे divided by stoichiometric coefficient of b will be equal to moles of c produce c के कितने moles produce होंगे divided by stoichiometric coefficient of c यह तीनो values आपस में इकोल होगे moles of a divided by stoichiometric coefficient of a moles of b divided by stoichiometric coefficient of b and moles of c produce divided by stoichiometric coefficient of C ठीक है तो इसको हम इस तरीके से relate कर सकते हैं तो यहाँ अगर देखें CH4 gas को 2O2 से react करवाते हैं तो CO2 and 2H2O मिलता है तो 1 mol CH4 gas से 2 mol CO2 gas मिल सकती है क्या यह यहाँ पर देखा गया तो 2 mol H2 यहाँ मिलेगा यह relation होता है कैसे निकाला गया है mols of CH4 divided by 1 will be equal to mols of H2O divided by 2 क्योंकि इसका stoichiometric coefficient 2 है तो mols of H2O will be equal to 2 into 1 क्योंकि CH4 का अगर 1 mol react करेगा तो H2O का 2 mols produce होगा आसान है बहुत आसान है तो इस इस उनिटरी मेथड इसके बाद हम बात करेंगे principle of atomic conservation atomic conservation का principle क्या बोलता है कि atoms जो होते हैं वो हमेशा conserve रहते हैं वो किसी भी चीज से खतम नहीं होते destroy नहीं होते नहीं वो किसी भी चीज से create किये जा सकते हैं produce किये जा सकते हैं तो atoms को हम ना तो produce कर सकते हैं ना destroy कर सकते हैं किसी भी chemical reaction में जितने atoms हम reactant में लेते हैं, किसी भी element के उतने ही atoms उसके products में produce होते हैं, ठीक है, इसके बात होता है, limiting reagent, किसी भी reaction में, जो reagent सबसे पहले consume हो जाता है, खतम हो जाता है, और reaction वहाँ stop हो जाती है, उसको बोला जाता है, limiting reagent, ठीक है, जैसे कि हमारे पास एक reaction है, HCl plus Zn को, zinc को react करवाया जाता है, तो ZnCl2 plus hydrogen gas यहां मिलती है, इसको balance कर लिया जाए, यहाँ 2 से multiply करेंगे, और यह balance होगे, तो find the limiting reagent and the reactant in axis when 0.5 moles of zinc react completely with 0.4 moles of HCl, तो 0.4 moles HCl के react कर रहे हैं, और 0.5 moles zinc के react कर रहे हैं, यह दोनों आपस में react कर रहे हैं, तो इन में से limiting reagent कौन होगा, कैसे उसको find किया जाता है, तो मैं आपको यहाँ पार सिखाने वाला हूँ, एक्सिस reagent कोन होता है, एक्सिस मतलब जो बच जाएगा और limiting rate जो पुरा consume हो जाएगा, ठीक है, आसान सी बात है, तो अगर देखा जाए, कैसे उसको निकाला जाएगा, सबसे पहले जो moles given है, उसको आप stoichiometric coefficient से divide कर लो, तो HCL के 0.4 मोल थे तो उसको 2 से डिवाइट कर लिया Zinc के 0.5 मोल थे तो इसको 1 से डिवाइट कर लिया क्योंकि Zinc का Stoichiometric Option 1 होता है अब यह दोनों नंबर जो है उसकी वेल्यू निकालेंगे 0.2 होगा और यह 0.5 होगा यह नंबर जिसके लिए छोटा होगा वही होगा लिमिटिंग रिएजन तो 0.4 डिवाइट बाइस टो क्योंकि अविशन 0.2 के इक वाल है यह नंबर छोटा है तो जो HCl होगा वह लिमिटिंग रिएजन होगा हुगा ठीक है मोल्स को Stoichiometric Option से डिवाइट किया जो नंबर आया अगर वह छोटा नंबर जिसके लिए होगा वही होगा लिमिटिंग रिएजन इसके लिए 0.5 था इसके लिए 0.2 है तो यह होगा हम पूरा नहीं बनता है कुछ ने कुछ अमाऊंट का बच जाता है और reaction बीच में रुख जाती है practically ऐसा देखा जाता है तो actual yield क्या हुआ कोई इन रीजन से अगर reaction रुख गई है तो actual yield divided by theoretical yield actual yield कितना हुआ है product का और theoretical yield कितना maximum बन सकता था जो हम calculation से find करेंगे into 100 जोगा वो percentage yield के equal होगा जैसे कि अगर आप ऐसा माल लो कि हमने h2 plus half o2 को रिए करवा के h2o बनाया तो 1 mol h2 से 1 mol h2 बनना चाहिए था लेकिन अगर ऐसा हो गया कि 1 mol h2 से 0.9 mol h2 बना तो h2o के actual yield कितना हुआ 0.9 और theoretical कितना होना चीए था 1 0.9 divided by 1 into 100 करेंगे तो इससे मिल जाएगा हमें percentage yield ठीक है percentage purity भी कभी कभी reactants की पूठली जाती है तो हर reactant में कोई न को impurity तो होती ही है कैसे हम उसको find करेंगे कि actual में जो हमारा reactant था उसका mass कितना है जो reagent है उसमें जो react कर रहा है वो कितना है और जो हमने पूरा reactant लिया था जिसके अंदर impurity भी थी उस sample का mass कितना था उसका ratio लेंगे और 100 से multiply कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा percentage purity ठीक है जैसे कि हमने 100 gram calcium carbonate sample ले लिया 100 gram calcium carbonate sample ले लिया और उसमें से only 90 gram calcium carbonate था और 10 gram उसके अंदर impurity थी 10 gram suppose उसके अंदर impurity थी तो percentage purity जो होगा वो कितना होगा percentage purity हो जाएगा 90 gram of reagent क्योंकि हम calcium carbonate को react कर रहे हैं तो उसके अंदर calcium carbonate कितना actual में 90 gram और पूरा sample का mass कितना था 100 gram into 100 कर देंगे तो हमें percentage purity मिल जाएगी that will be equal to 90% ठीक है तो actual में जो reactant का mass है और sample में हमने कितना mass लिया है sequential reaction मतलब एक reaction का जो product बनता है उस product को हम दूसरी reaction में as a reactant use करते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं S8 और O2 को react करवा है तो SO2 बना और उसी SO2 को हमने यहां पर use कर लिया उसी SO2 को हमने यहां use कर लिया O2 के साथ react करवा के SO3 बनाया तो यह sequential reaction है first reaction का जो product था उसको second reaction में as a reactant use किया गया है ठीक है तो यहां पर पूछा गया है how many grams of SO3 will be produced from one mole of S8 फटाफट इसका answer आप सब लोग करेंगे फटाफट लोग देखें और answer करें अगल बनाया तो अगल अगल यहां यहां यह यह इन यह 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 लोग आप लो यह कि है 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 कि अब बहुत बढ़ी है सब का अंसर आ 40 ग्राम शुमम सेनिक आंसर आया है तो देखते हैं कैसे रिलेट किया जाता है देखो दो रिएक्शन में हमें युनिटरी मेथड लगाना पड़ेगा नमबर ओफ मोल्स ओफ एसेट डिवाइड़ बाई वन विल बीक्वल टू मोल्स ओफ एसो टू डिवाइड़ वाइट यह हमने यूनिटैंड में फिरस्ति शेक्षन में तो इस एटके वन ओफ यूज से रेक्षन में जो दूसरी रियक्शन में जो असर टू प्रोडिूliche वा उसी उसी का यूज किया गया है तो तू एस ओ टू प्लस ओडू से तू आसो 3 मिलता है इस डिएक्शन में जो ए सो टू के मोल्च कितने थे 8 मोल्च वर्स्तेज हो योस उसी को रोक moż अब उसी को इतू किया गया है इसी को हम बोलता है sequential reaction तो मौल्स ओफ एसो टू रियक्टेड डिवाइड बाइड वाइट विल बीक्वल डू मौल्स ओफ एसो थ्री प्रोड्यूस डिवाइड बाइट वाइट यह कितना हो जाएगा एट मौल्स ओफ एसो टू विल बी एक्वल टू मौल्स ओफ एसो थ्री टू से टू कैंसल हो गया तो मौल्स ओफ एसो थ्री हमें कितना मिल गया एट मोल्स के इक्वल इसका मास निकालना है वेट निकालना है तो वेट ओफ एसो थ्री क्या होगा एट इंटू मोलर मास ओफ ए तो that will be equal to 640 gram तो SO3 gas या SO3 जो बनेगा वो कितना बनेगा 640 gram तो यह sequential reactions होती है एक reaction का जो product होता है उसको दूसरी reaction में as a reagent यूज करवाया जाता है ठीक है आसान है इस question is asked ज्रींद जेई यह जेई में पूछा हुआ सवाल है ठीक है मैंस का पूछा हुआ सवाल है यह clear तो आसान था एकड़म आगे पड़े अब बात करेंगे हम concentration terms की concentration terms क्या होती है कोई भी एक solution होता है जैसे की sugar plus water solution के अंदर दो चीज़ें होती एक तो solute होता है और एक solvent होता है solute होता है जिसका amount कम होता है उसको solute बोला जाता है और जिसका amount ज्यादा होता है उसको solvent बोला जाता है ठीक है जैसे कि sugar plus water को mix sum करते हैं तो generally sugar का amount हम कम लेते हैं और water का amount ज्यादा लेते हैं तो water solvent हो जाएगा और sugar जोगा वो solute हो जाएगा तो उसे हम solution बोलते हैं ठीक है अब देखें बच्चों density solution के बारे में कुछ properties होती है solution को हम कैसे define करें हमें कैसे पता लग जाए कि solution के अंदर कितन कितना solute है कितना solvent है बहुत साही अलग-अलग तरीके से हम उसको define कर सकते हैं उन define करने के जो तरीके होते हैं उसको concentration terms बोला जाता है ठीक है तो यहां अगर देखें इसके लिए हम density का use करें concentration terms पढ़ने के लिए तो density is equal to mass by volume होता है unit जो होती ग्राम पर centimeter cube होती है density की या density of अब देखो fast concentration हमारे पास आचुकी है that is percentage mass by mass या percentage weight by weight concentration term हमारे पास है तो कैसे हम उसको देखेंगे कैसे हम find करेंगे देखो तो weight of solute कितना होगा weight of solution कितना होगा into 100 कर देंगे तो हमें मिल जाएगा percentage mass by mass या percentage weight by weight ठीक है solute का mass divided by solution का mass into 100 कर देंगे तो मिल जाएगा mass percentage और percentage volume निकालना है तो solute का mass divided by percentage divided by volume of solution into 100 कर देंगे तो हमें मिल जाएगा weight by volume weight by volume है weight by weight में क्या था उपर वी solute का weight नीचे solvent का weight और weight by volume में क्या हो जाएगा weight of solute divided by volume of solution तो नीचे solution रहता है उपर solute रहता है solvent नीचे नहीं रहता है उपर solute नीचे solution weight by weight होगा तो उपर भी weight solute का और नीचे भी weight solution का weight by volume होगा तो उपर भी weight solute का और नीचे weight नीचे volume solution का ठीक है और अगर आपको volume by volume पूछ लिया जाए तो volume by volume परसेंटेज जोगा वो किसके एकवल होगा? वोल्यूम आफ सोल्यूट डिवाइड बाई वोल्यूम आफ सोल्यूशन इन्टू हंड़ेड ध्याद रहे वोल्यूम के यूनिट्स हम यहाँ पर सेम यूनिट्स यूस करने वाले हों, क्लियर? बहुत आसा अब बात करेंगे मोल फ्रक्षन, next concentration टर्म से मोल फ्रक्षन, तो मोल फ्रक्षन होता है मोल्स ओफ सोल्यूट डिवाइड बाई टोटल मोल्स के एकवल कि सोल्यूट की कितने मोल्स हैं? और नीचे लिखेंगे सोल्यूट प्लस सॉल्यूट के मोल्स, जिसको हम बोलते हैं टोटल मोल्स, यह होता है मोल्स फ्रक्षन के एकवास मोल्स फ्रक्षन को हम कैपिटल एक से जनरली रिप्रेजेंट करते हैं ठीक है, ध्याद रहे mole fraction of solute and solvent जो होता है उसको अगर add कर दिया जाए तो वो हमेशा 1k equal आठा है अब बात करेंगी concentration term next molarity molarity होता है moles of solute divided by volume of solution in liter इसे बोला जाता है molarity and next concentration term is molality molality थोड़ी सी different होती है moles of solute divided by mass of solvent in kg जो होता है उसको बोला जाता है molality ठीक है moles of solute divided by mass of solvent ज्याद रहे mass of solvent हमेशा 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 kg में लेते हैं इसको बोला जाता है molality molality होता है small m और molarity होता है capital M ठीक है अब बात करेंगे parts per million की parts per million का use कब किया जाता है जहां पर solute का amount बहुत कम है जैसे कि pollution measure करने के लिए parts per million का use करते हैं तो mass of solute divided by mass of solvent into 10 raise power 6 कर देंगे या फिर mass of solute जो होता है बहुत कम होता है तो उसको mass of solute divided by mass of solution भी लिख सकते हैं तो mass of solute divided by mass of solvent into 10 raise power 6 करेंगे तो हमें मिल जाएगा ppm याने की parts per million इसका मतलब क्या है parts per million का कि 1 million molecules अगर हम ले ले किसी भी solution के तो उसमें से solute के कितने molecules मिलेंगे ठीक है जिससे कि अगर मैं बोल दूँ क्या air के अंदर SO2 की concentration 130 ppm है तो अगर 1 million molecules में लूँगा air के तो उसमें 130 molecules योंगे वो SO2 gas के होंगे ठीक है ओके तो एक बहुत आसान सा सवाल है आपके सामने इसको करें है नंसीटी आपको गिवन है देंसीटी अपी ओपद इस प्रवईजसेंशन listeners Quindi Bug गां पर एमल ठीक है और mass of solute आपको दिया गया है solute क्या है यूरिया है 120 gram है तो moles of solute अगर हम निकालें तो कितना हो जाएगा 120 divided by 60 क्योंकि urea का molecular mass दिया गया है 60 mu है और molar mass 60 gram हो जाएगा तो 2 moles urea की presentive water के अंदर ठीक है water कितना है moles of solvent निकालें water is solvent और moles कितने होंगे उसके weight divided by 18 water का molar mass 18 होता है और weight उसका 1000 gram है तो ये उसका moles होंगे ठीक है 1000 divided by 18 जोंगे water के moles होंगे और 2 moles होंगे urea के solute जो होगा उसका mass यानि की urea का mass 120 gram है और solution का mass solution की density 1.15 gram पर हमेल है तो you are supposed to find the molarity तो molarity क्या होती है ये सबको पता है molarity is equal to moles of solute divide by volume of solution और volume हमेशा यहाँ लीटर में लिया जाता है इस बात का विश्यश ध्यान रखें तो moles of solute तो आपको direct known है 2 moles है volume of solution आप कैसे निकालें फटाफट इस आंसर को solve किया जाए सब लोग बोल रहे हैं a option होगा सर तो देखो आपको density given है अगर आपको mass मिल जाएगा तो क्या volume मिल जाएगा बिल्कुल क्योंकि mass upon volume density होता है density हमें known है और mass भी हमें known है तो density divided by mass करेंगी तो 1 by volume हमें मिल जाएगा महस्यम volume हम निकाल लेंगे तो mass हम निकालेंगे तो कैसे करेंगे mass of solution अगर हमें निकालना है तो mass of solution क्या हो जाएगा mass of solute plus mass of solvent के equal होगा क्योंकि solution में दो ही चीज़े होती है solute and solvent mass of solute 120 gram है और mass of solvent 1000 gram है तो ये हो जाएगा total मिलाकर 1220 gram 1, 1, 2, 0 gram जो होगा हमारे पास क्या मिल जाएगा total mass मिल जाएगा तो density हमें पता होती है density होता है mass of solution divided by volume of solution क्योंकि density हमें solution की given है तो यहां से हम इस तरीके से उसको relate कर लेंगे तो volume of solution जो होगा volume of solution हो जाएगा mass of solution मतलब 1120 gram divided by density density की value 1.15 है और density की unit जो है वो gram पर ml में है तो volume जो आएगा वो भी ml में आएगा ठीक है तो यह जो volume हमें मिलेगा यह कैसे मिलेगा ml में और volume of solution को अगर हम liters में convert करेंगे तो कितना हो जाएगा 1120 1.15 into 10-3 liter हो जाएगा अब molarity हम यहां से आसानी से निकाल सकते है molarity हो जाएगा mols of solute जो की 2 की इक्वल है और volume of solution जो जाएगा 1120 1.15 into 10-3 तो यह हो जाएगा 2000 into 1.15 divide by 1120 तो इस विल बी दा आवर correct answer इसकी value होगी 2.05 की इक्वल तो molarity हो जाएगी 2.05 तो यह खुद AEEE का सवाल है AEEE मतलब J.E.Mins का question तो इस साल मैंने AEEE का exam दिया था तलब J.E.Mins का exam मैंने इसी साल दिया था और यह question मेरा correct था When I was a student तब मैंने इसी साल में यह exam दिया था ठीक है तो यह हम को solve कर चुके है आप सब लोगों को पता है You don't fix the problem I fix my thinking Then problem fix themselves तो अगर आपके साथ कोई भी problem है जीवन में तो आप problems को fix नहीं करें Problem का solution नहीं निकालें पहले अपने thinking को change करें तो आपका solution अपने आप निकल आएगा इस बात को हमेश्य ध्यान रखें हमारा मोल कंसेप्ट कंप्लीट हो चुका है We will take 10 minutes break 10 minutes break हम यहां लेंगे बच्चों और 10 minutes break लेंगे तो we will be back at the 8.23 will be back at the 8.23 ओके सब लोग अराम से ब्रेक लें फ्रेश हो जाएं पानी वानी पी लें चाय वाई पी लें और वापस आ जाएं ठीक है दीनर करना है तो दीनर भी कर लें भाया 10 minutes का time वैसे डीनर के इसाब से कम है लेकिन आप कर सकते हैं डीनर के साथ फिर से आप वीडियो स्टार्ट कर लेंगे खेए दिद्धोस Lalou ये लेकी लेग्णाम पासाो वीनर के लेक गदु उनर में ही दून झाल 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 या झाल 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 यह यह आपके questions आसानी सब्सक्राइब यह बेलंसिंग उफ्टा यह आप इसको बैलंस कर सकते हैं कि J-MN यह MN 4- यह ठीक है तो MN 4- MN 2 में कनवर्ट हो गया reduction हो गया और C2O4 2- CO2 में कनवर्ट हो गया देखेंगे आप तो क्या हुआ है यहां पर इसको बैलंस करेंगे 4H2O यहां अड़ करेंगे 8H प्लस यहां अड़ करेंगे और 5 इलेक्ट्रोन यहां अड़ करेंगे carbon balance करने के लिए इसको 2 से multiply करेंगे तो यह oxygen भी balance हो जाएगा और यहां 2 electron अड़ करेंगे तो charge balance हो जाएगा तो यह दोनों half part जो है वो balance हो चुके हैं और अगर आप इसको देखे बच्चों इसको ऐसे add करने कि electrons cancel हो जाए तो इसको हम 5 से multiply करेंगे और इसको हम 2 से multiply करेंगे और add करेंगे जब add करेंगे तो electrons cancel हो जाएगे और यहां बच जाएगा 16 H plus 2 MnO4 minus और यहां बच जाएगा 5 C2O4 2 minus यहां हो जाएगा 10 CO2 plus 2 Mn plus 2 plus 8 H2 यह final balance reaction हो जाएगे तो आप यहां पर coefficient देख सकते हैं X जो होगा वो MnO4 minus का coefficient है that will be equal to 2 तो यह X हो जाएगा C2O4 2 minus है यह इसका coefficient Y हो जाएगा इसके विली 5 हो जाएगी और एक और हमें last में बच गया है Z X Y Z ठीक है तो वो जो होगा तो सब लोग तयार है Mn's का exam फोनने के लिए धड़ा धड़ धड़ा धड़ा आप लोग revise कर रहे हैं जबरदस तरीके से redox reaction आपका revise हो रहा है तो अब की बार सब लोग simple titration की बात करेंगे आइरेन प्लस तो सिया टू सेवन का टू माइनस का titration करेंगे तो equivalence equal हो जाएगे आइडियोमेट्रिक titration क्या होता है आई माइनस रिएजेंट होता है KI मतलब यहां पर आई माइनस होगा और आई माइनस को हम reduce oxidizing agent से react करवाके i2 gas बनाएंगे और उस i2 gas को हम na2 s2 o3 से react करके na2 s4 o6 बनाएंगे और इसका valence factor 1 की equal होगा यहां से हम i2 के moles and equivalence fine करेंगे और उसके oxidizing agent के हम निकालेंगे ठीक है तो यह एक question आपके सामने आ चुका है एक और शांदार अगर आप एक अन्हेरे कमरे में एक मुम्बत्ती एक लाइटें एक दिया के साथ हैं तो सबसे पहले क्या जलाएंगे जीया जले जान जले धूआ उड़े फड़ा फड़ बताएं कि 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 पंक क ρचा को क सब लोग बताएं सबसे पहले आप क्या जलाने वाले हैं सब लोग बोल रहे हैं बीडी जलाएंगे बोम जलाएंगे पटेल नंदन बोल रहे हैं बीडी जलाएंगे भाईया बीडी पीते हो तुम लोग गलत बात है भाईया बीडी नहीं पीना चाहिए बीडी पीना पाप है ठीक है तो सब लोग बोल रहे हैं मैच बॉक्स जलाए जाएगा माचिस जलाए जाएगी बिल्कुल सही अंसर है शांदार तो चेनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि SMR सीरीज का नोटिफिकेशन आपको आ और बिल्क कर जाएर कल की जो SMR सीरीज का वीडियो है या SMR सीरीज जो है वो कल 10am से स्टार्ट हो जाएगी ठीक है 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगी ठीक है 10 से 1 चलेगी और फिर 5 से आट-9 बजे तक चलेगी को ठीक है कुन्नन गुपता बोल रहे हैं बीडी नहीं गांजा पिए बहिया गांजा पिएगा तो जेल में धरा जाएगा गांजा इलीगल है इस देश में ध्यान रहे इस बात का सस्ता नशा करें मेंगा वला ना करें ठीक है चाई पिए मस्त रहे तो आपके ड्रीम तक पहुचने में हम आपके साथ हैं इस बात का ध्यान रहे तो चाई पिए मस्त रहें और अब स्टार्ट करते हैं नया चाप्टर जबरदस्त तरीके से राहूल वर्मा बोल रहा है आटॉमिक इस्ट्रक्टर भी होगा क्या तो क्या आटॉमिक इस्ट्रक् रहेंगे atomic structure ठीक है तो periodic table का development कैसे हुआ अलग-अलग scientific style levels year, double years, newlands and lothermer सबने अपने अलग-अलग rules दिये जो सबसे बढ़िया rule आया वो यही आया modern periodic law कि जो x-rays निकलती है elements से वो क्योंके atomic number के कुछ relation में होती है तो frequency of the x-rays is equal to square of the atomic number या फिर square root of frequency is proportional to atomic number यह modern periodic law है और elements का nomencature हम कैसे करते है modern periodic law according या modern periodic table में 0 होगा निल लिखेंगे है one के लिए un two के लिए by three के लिए try चार के लिए quart और पांच के लिए pent six के लिए hex seven के लिए sept and eight के लिए oct nine के लिए enn ठीक है तो यहां अगर मैं 109 का नाम आपसे पूछूं तो 109 का नाम क्या होगा जड़ा जल्दी बताए 109 का नाम क्या होगा फड़ा फड़ा बताए तो वन के लिए हम अन लिखते हैं जीरो के निल लिखते हैं अन निल और नाइन के लिए हम enn लिखते हैं तो enn और पीछे suffix लगा देंगे ium तो यह हो जाएगा अन निल एनियम ठीक है यह जो होगा वो काईदे से छोटा यह होना चाहिए अन निल एनियम जो होगा वो 109 का नाम होगा ठीक है तो इस टेबल को याद रखें निल अन बाई अब स्लेटर सुरूल क्या होता है कोई भी आटम है उसके अंदर इलेक्ट्रोन रिवाल्व करते हैं नुकलियस के चारो तरफ तो नुकलियस उनको अट्रैक करता है और जो अंदर वाले इलेक्ट्रोन रिपेल करते हैं तो उसकी वज़े से क्या होता है जो नेट अट्रेक् में जितना पार्ट कम होता है उसको हम सिगमा बोलते हैं सिगमा इस कॉल्ड शिल्डंग कौश्टेंट की ई जो वेल्ई होगी वह और इसलेटर सब्जुदेश्बिन क्लेशन जीए के सिलेबस में नहीं है पस दी著 किसको रिप्रेजन कर रहा है रिपल्शन को और जैड किसको रिपल कर रहा है रिप्रेजन कर रहा है अट्रक्शन को यह अट्रक्शन को रिप्रेजन कर रहा है तो जो अन्द बहार वाला इलेक्ट्रोन होगा उसके ओपर यह भी रिपल्शन लगाएगा यह भी रिपल्शन ल बोलेंगे तो जैड इफेक्टिव इस नेट अट्रक्शन ओन एन इलेक्ट्रोन विच प्रेजेंट इन दा शेल्स आफ एन एटम ठीक है तो जैड इफेक्टिव क्या होता है अगर जैड इफेक्टिव की बात की जाए बच्छों तो इसको ऐसे समझा जाएगा जैड इफेक्टिव लेफ्ट टू राइट अगर हम प्रियोडिक टेबल में मूग करते हैं तो जैड इफेक्टिव इंक्रीज करता है टॉप टू बोटम अगर हम मूग करते हैं तो जैड इफेक्टिव जो होता है वो अल्मोस्ट कॉंस्ट रहता ह यह equal equal का sign लगाया मैंने top to bottom periodic table में move करते हैं तो Z effective almost constant रहता है क्योंकि size बढ़ती जाती है और nucleus का charge भी बढ़ता जाता है तो almost almost Z effective constant रहता है बस यह इतनी सी charge चीज आपको याद रखनी है यहाँ से ठीक है यह इतनी सी चीज याद रखती है left to right Z effective बढ़ता है top to bottom constant रहता है ठीक है अब बात करेंगे shielding की तो यह 3D series के elements की बात चल रही है 3D, 4D and 5D की तो उनकी radius जो है पहले decrease करती है फिर थोड़ी सी increase कर जाती है में decrease करके constant रहके increase कर जाती है क्यों ऐसा करती है क्योंकि shielding जो है यहाँ पर attraction ज्यादा होता है scandium से मेगनीस तक तो size छोटी होती जाती है और iron से nickel तक almost यहाँ पर attraction और repulsion सेम सेम हो जाता है इसलिए size जोटी constant हो जाती है और उसके बाद copper and zinc में nucleus का attraction ज्यादा और shielding कमजोर तो size बढ़ जाती है तो 3D, 4D, 5D series में ऐसा graph होता है size पहले घटेगी थोड़ी constant हो जाएगी फिर increase कर जाएगी तो पहले fast 5 element के लिए size decrease करती है फिर constant हो जाती है और last के 2 elements के लिए size increase कर जाती है तो उसी की वज़े से gallium की radius जो है वो aluminium से ज्यादा हो जाती है actual में radius का order ऐसा होता है कि radius जो होती है वो left to rise right जो होती है वो increase करती है and top to bottom left to right जो है radius decrease करती है क्योंकि Z effective increase होता है और top to bottom radius increase करती है क्योंकि shells add होती जाती है ठीक है और लेकिन यहां gallium और aluminium में उल्टा हो जाएगा क्योंकि 3D series में यहां पर गडबड हुआ है shelling जो है वो कम जोर हुई है उसकी वज़े से gallium की radius जो है वो aluminium से ज्यादा हो जाती है आइनाजिशन एनर्जी की बात करेंगे आइनाजिशन एनर्जी आइनिक साइस के इन्वर्सली प्रपोर्शनल होती है Z effective के directly proportional होती है तो left to right आइनाजिशन एनर्जी increase होती है और top to bottom आइनाजिशन एनर्जी decrease होती जाती है electron gain enthalpy की बात करेंगे electron gain enthalpy top to bottom decrease करती है कुछ exceptions होते है P block में second period element की जो electron gain enthalpy थर्ड period से कम होती है otherwise top to bottom decrease करती है और left to right electron gain enthalpy increase करती है non-metals के लिए electron gain enthalpy जो होती है वो non-metals के लिए electron gain enthalpy जो है वो कैसी होती है second period and third period में थोड़ा सा उल्टा हो जाता है क्योंकि second period elements की size कम होती है जैसे fluorine की electron gain enthalpy chlorine से कम होती है otherwise chlorine, bromine, iodine में compare करेंगे तो down the group electron gain enthalpy decrease करती जाती है और noble gas की electron gain enthalpy वो positive होती है क्योंकि उनमे electron add करने के लिए में extra energy supply करनी पड़े है ठीक है तो ये सारी चीजे में एक साथ लिख देता हूँ सबका order trend कैसा होता है वो हम यहाँ लिख देंगे ठीक है इसको आप पढ़ लेंगे तो आपका काम हो जाएगा सबसे पहले radius की बात करेंगे Z effective हम अल्रेड़ी देख चुके हैं Z effective left to right increase करता है top to bottom constant रेता है ठीक है अब radius की बात करेंगे top to bottom जो होती है radius increase करती है और left to right होती है radius decrease करती है लेकिन यहाँ कुछ exception से radius of gallium जो होता है वो aluminium से थोड़ा सा छोटा होता है almost equal होता है समाल तो थोड़ा सा छोटा होता है ठीक है clear यहाँ जो लिखा हुआ था थोड़ा सा इसको change कर लीजेगा gallium छोटा होता है clear almost equal होते हैं और और भी कुछ exception है radius of 4D and 5D series की radius होती है वो भी almost equal होती है यह exceptions है याद रखें noble gas की जो radius होती है वो periodic table में अपने period में maximum होती है क्योंकि इनके लिए हम wonder wall radius measure करते हैं तो यह तीन exceptions याद रखें radius के और यह trend याद रखें जिन्दगी आसानी से कट जाएगी ठीक है यह सब को याद रहे जाएगा यह radius का trend है कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है ओके now come to the next part next part is ionization energy ionization energy क्या होती है top to bottom ionization energy decrease करती है and left to right अगर हम मूग करते हैं left to right मूग करते हैं तो ionization energy increase करती है ठीक है और half filled and fully filled जो elements होते हैं उनके ionization energy जादा होती है इसलिए noble gas के ionization energy सबसे ब्यादा रहेगी बहुत difference होता है noble gas and halogen में क्योंकि noble gas fully filled होती है extra stable होती है इसके अलाबा half filled वाले जो element होते हैं उनकी ionization energy अपने right वाले element से जादा होती है जैसे nitrogen की oxygen से जादा रहेगी beryllium की अपने right वाले element से जादा होती है तो ये भी हम याद रखें electron gain enthalpy की बात किये जाए तो electron gain enthalpy भी top to bottom जो होती है वो decrease करती है exception होता है second period and third period में periodic table में second period वाले element की electron gain enthalpy third period से कम हो जाती है otherwise top to bottom decrease करती है and left to right move करें periodic table में तो electron gain enthalpy जो होती है वो increase करती जाती है इसके बाद electron gain enthalpy और electron affinity का relation होता है minus of electron gain enthalpy जो होता है वो electron affinity के बराबर होता है अगर electron gain enthalpy को minus से multiply कर दिया जाए तो electron affinity हमें मिल जाएगा अब एक और बात करेंगे electron negativity की electron negativity होती है top to bottom electron negativity decrease करती है और left to right electron negativity activity increase करती है fluorine maximum electron negativity वाला element है periodic table में और cesium जो होगा वो cesium froncium जोगा minimum वाले होंगे ठीक है तो ये rules आपको याद रखने है बस periodic table में ये trends आपको याद रखने है इसके ज़्यादा कुछ नहीं याद रखना है ठीक है acidic and basic oxide की बात की जाए तो left to right acidic character बढ़ता है oxides का top to bottom basic character बढ़ता है ठीक है और non metals के जो oxide होते हैं generally acidic होते है metals के oxide basic होते हैं कुछ oxides ऐसे होते हैं जो acid base दोनों की तरह भीएव करते हैं उनको एमफोटरिक oxide बोला जाता है एमफोटरिक oxides कौन कौन से होते हैं एमफोटरिक oxides का example है सब आसान सी ले बाकी बचे अल्ला जाने ये trick है सब आसान सी ले ले मतलब लेट बाकी बचे मतलब beryllium boron अल्ला जाने मतलब zinc और अल्ला मतलब aluminium और gallium भी इसके साथ एमफोटरिक होता है ठीक है कहीं कहीं silicon को acidic बताया हुआता है कुछ books में लेकिन silicon acid base दोनों के साथ रिर करता है तो उसका हम एमफोटरिक बोलेंगे सब मतलब antimony आसान मतलब arsenic और tin और c मतलब silicon ले मतलब lead और be बाकी बचे मतलब beryllium और बचे मतलब boron और अल्ला मतलब aluminium जाने मतलब zinc और gallium ठीक है तो इस तरीके से याद रख सकते हैं यह एमफोटरिक oxides है si o2 को कभी कभी acidic भी बूला जाता है कुछ box में otherwise यह react acid base दोनों के साथ करता है इसलिए इसको एमफोटरिक बोला जाना चाहिए तो यह trend हम याद रखें अगर same element के oxide है तो oxidation state बढ़ता है तो acidic character बढ़ता जाता है ज 203 का acidic character भी ज्यादा होगा और इसी टाइप से न2O5 में देखें nitrogen का oxidation state यहाँ पर 10 by 2 है मतलब 5 by 2 है और यहाँ पर nitrogen का oxidation state 3 by 2 है तो यह 5 by 2 बढ़ा है oxidation state ज्यादा है nitrogen का तो इसका acidic character जोगा वो ज्यादा रहेगा ठीक है तो यह chapter हमारा complete हो रहा है पती कोई coffee चाहिए सास को चाहिए तो सबसे पहले क्या करोगे तो फटा फट यह भी बता दे वहाई है chemistry के साथ साथ हुआ करें गिसे करोगे अपर करोगे हैं जाल सबसाथ कि अजगा है है तो सब लोग अंसर करें साक्षी बोली शादी नहीं करें सबसे बड़ी आए ना सास का लफड़ा ना पती का लफड़ा कुमारे रहो बोईफ्रेंड बनाओ घुमते रहो एंजोई करो चाए बनानी पड़ेगी न कौफी बनानी पड़ेगी ठीक है तो पती को काफी चाहिए सास को चाहिए तो सब इसे पाइले क्या करेंगे फटा फट बताएं भीया कुछада को ऊब गया शादी नहीं करेंगे हैं कुछ बोल कप निकाल के लिएक आएंगे और कुछ लोग बोल रहे हैं कि किचन में जाएंगे ठीक है तो आंसर देखे जाये गैस चालू करेंगे गैस चालू किया जाएगा भई ये चाय कोफी बनाने के लिए ठीक पटेल नंदन बोल रहे हैं घरवाली बनाईगे ये लड़का बड़ा डेस्परेट है घरवाली बनाने के लिए गल्फेंड बनाने के लिए नंदन साब कितनी requirement है आपको girlfriend की यश बोल रहा है जो मेटो से order करेंगे क्या बात तो channel को subscribe कर लें भाया आगे पड़ा जाए आपके ड्रीम तक पहुँचने में हम आपके साथ है और क्या आप लोग तयार हैं ड्रीम तक पहुँचने में जल्दी बताएं Are you ready? क्या आप लोग ड्रीम तक पहुँचने में तयार हैं? फटा फट बताएं तो नया chapter स्टार्ट करते हैं है ऑनिके लिए फात अफ़ट कमेंड करें बताएं दुए है नएक प्रेस्ट श्टार्ट क्या जाए या नहीं जल्दी से ओस ड्रीम तक पहुंशने में तयार हैं आप हमारे साथ तो नया chapter start किया जाए chapter का नाम है atomic structure most desired सब लोग बोल रहे थे विल्कुल atomic structure आपके सामने आचुका है सबसे पहले देखेंगे बच्छों atom के अंदर proton electron और नूट्रों नूट्रों सोते हैं इलेक्ट्रों का मास 9.1 इंटु 10.1-31 kg होता है अविब्क्रों का मास 1.67 इंटु 10-27 kg होता है ग्राम सुरिखेंगे 1.67-10-24 ग्राम होगा तो क्या यह 1 mmU के इकवल भी होता है क्या बिल्कुल सही बात है और प्रोटों और neutron का mass almost same होता है ध्यान रहे proton का mass and all neutrons का mass almost same होता है इस बात को जरूर ध्यान रखे proton का charge positive होता है electron का negative और neutron का neutral charge होता है neutron का charge 0 होता है उसे हम neutral बोलते है ठीक है तो आप देख सकते हैं proton 1.672 है और neutron 1.675 है तो almost इनका mass जो होता है वो सेम होता है electron जो होता है वो 9.1 इंटू 10 दे स्वार माइनस 31 kg होता है mass जरूर याद रखें अब बात करते हैं wave theory की wave theory क्या है सबसे पहले मुझे बताए particle और wave में क्या difference होता है सब लोग बताएंगे particle और wave में क्या difference होता है पार्टिकल और wave के बीच में क्या difference होता है कौन से ऐसी चीज़े जिससे आप फटा-फट बता सकते हैं कि सर यह particle है और यह wave है सोच के बताएं फटा-फट कमेंट करें ठीक है तो आसान सा सवाल इसका है कुछ लोग कमेंट्स भी कर रहे हैं wave को नहीं देखा जा सकता पार्टिकल को देखा जा सकता है ऐसा भी बोल रहे हैं लोग हो हो खतरनाक ठीक है मास का difference होता है आप अप अमिशा जी के रिष्टेदार तो नहीं है ठीक है तो देखो वेव और पार्टिकल में डिफरेंस क्या होता है जैसे मैं आपसे बोल रहा हूं मूँ से बोल रहा हूं तो अगर आप मेरे सामने बेठे होते है इस्टूडियो में तो मेरे मूँ से जो साउंड वेव अगर मेरे सामने दस स्टूडेंट होते तो दसों के पास चली जाती लेकिन अगर मेरे हाथ में मारकर है तो यह एक टाइम पर एक ही जगे प्रेजन्ट होता है एक प्रोसेस है जिसमें एनर्जी और मोमेंटम दोनों ट्रासफर होते हैं एक जगे से दूसरी जगे तब उसको वेव बोला जाता है ठीक है एनर्जी और मोमेंटम दोनों ट्रासफर होते हैं उसे क्या बोला जाता है वेव की क्या क्या करेक्टरिस्टिक होती है वेव की वेवलेंथ होती है यह उपर वाला पार्ट है इसको क्रेस्ट बोला जाता है नीचे वाला पार्ट जो उसको ट्रफ बोला जाता है तो दो pas magnitude crest के बीच की जो distance होती है उसको wave length बोला जाता है उसको lambda से represent किया जाता है ठीक है और one by lambda जो होता है वो wave numbers के equal होता है तो उसको v bar सरे represent करते हैं तो one by lambda जो होगा वो wave numbers होता है frequency है उसको v Jadi dot i.tomperiod को t से represent किया जाता है time period is equal to one by speed of wave के इक्वल होता है जिसको वेलोसिटी भी बोल सकते हैं और स्पीड क्या होती है कि एक सेकंड में कितना डिस्टेंस टेवल क्या वो स्पीड होगी और यहां से यहां तक कि कि यह जो मिड़ वाला पॉइंट है इससे उपर तक की जो डिस्टेंस होती है उसको एम्प्लिचूट बोला जाता है अब जेम्स नाम के एक साइंट्रिस ते जिन्होंने के के बारे मिहां कि बहुत कुछ दिया उन्होंने इलेक््रो मेंगनेटिक वेलो के बारे म dispose क्ले चाउन्न वेलक्नेटिक वेल्ड वेलो स् जाएगी उसे बोलते हैं Electromagnetic Wave, Electromagnetic Waves के बहुत सार एक्जामपल है, Gamma Raz, X-rays, Ultraviolet Rays, Visible Light, Infrared, Radio Waves, ये सब Electromagnetic Waves होती है, Visible Light की जो wavelength होती है 400 nm से 700 nm के बीच में होती है, अब वेव की energy के बारे में, अब ये भी बताया था कि वेव जो क्या होती है energy and momentum को transfer करती है तो wave की energy क्या होती है कैसे निकाली जाती है वो Planck नाम के एक scientist थे उन्होंने बताया उन्होंने बोला कि wave की जो energy होती ही वो उसकी frequency के proportional होती है और वो h into mu के equal होती है new क्या है frequency है और अगर new जो होता है वो c by lambda के equal होता है speed divided by wavelength की तो ये frequency जो होती है speed divided by lambda के equal होती है relation याद रखें और e जो होता है hc by lambda या फिर h new के equal होता है electromagnetic waves जो होती है उसकी speed हमेशा 3 into 10 देस पावर 8 meter per second होती है और h की value 6.6 into 10 देस पावर minus 34 joule into second होती है h जो है उसका नाम Planck constant होता है ठीक है ये waves की सारी information है इसको जरूर याद रखें waves की wavelength को हम generally angstrom या nanometer में represent करते हैं तो 1 angstrom जो होता है 10 देस पावर minus 10 meter के equal होता है और 1 nanometer जो होता है 10 देस पावर minus 9 meter के equal होता है इसको जरूर याद रखें इस relation को ठीक है 1 electron volt जो होता है 1.6 into 10 देस पावर minus 19 joule के equal होता है electron volt भी energy की unit है joule भी energy की unit है और hc की value को अगर हम लिखें h हमें पता है कितना है 6.6 into 10 देस पावर minus 34 c होता है 3 into 10 देस पावर 8 meter per second दोनों को multiply करके electron volt में convert करें तो hc होता है 12400 electron volt into angstrom में ठीक है तो अगर आपको energy निकाल ली है वे उसकी wavelength पता है तो आप electron volt में direct energy निकाल सकते है जैसे की 4000 एंगस्टरम की एक wavelength है तो इसकी energy जो होगी 12400 divide by lambda लिख देंगे हम एंगस्टरम में तो energy मिल जाएगी तो यहाँ पर lambda जो है वो 4000 के equal है तो electron volt में इसकी जो energy होगी वो कितनी हो जाएगी 124 divided by 40 के equal ठीक है यह electron volt में इसकी energy हो जाएगी तो अगर किसी भी wave की energy आपको electron volt में find करनी है तो क्या करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा 12400 divided by lambda कर देंगे और lambda को एंगस्टरम में रखना है clear अब बात करेंगे बहुत स्मॉडल की तो वेव की ठीओरी आपको याद हुई के नहीं सब लोग बताएं वेव के बारे में क्या-क्या याद हुआ frequency क्या होती है velocity क्या होती है electromagnetic waves की velocity क्या होती है जिसको हम speed बोलते हैं 3 into 10 days per 8 meter per second होती है frequency का मतलब है कि एक time पर या ऐसा बोल दो कि एक place पर एक second में कितनी waves pass हो रही है उसको frequency बोलेंगे और one upon frequency जो होता है wave number के equal होता है ठीक है और wavelength क्या होता है दो crest के बीच की distance जो होती है वो wavelength होती है दो consecutive crest या दो consecutive trough के बीच की जो distance है वो wavelength के बराबर होती है ठीक है बहुत बढ़िया और wave की जो energy होती है h mu के equal होती है h new मतलब h into frequency के equal या h की value होती है 6.6 into 10 days per 1 minus 34 और उसको new को हम c by lambda भी लिख सकते है c मतलब speed और lambda मतलब wavelength clear बहुत आसान अब बात करते हैं atom के बोहर model की बोहर ने क्या बोला atom के बारे में की atom में क्या होते है बोहर का जो model था single electron species के लिए था उनके कुछ assumption थे उनके assumption के according electron जो होता है circular path में revolve करता है nucleus के चारों तरफ और उसका जो angular momentum होता है वो nh upon 2 pi के equal होता है n जो होता है यहाँ पर orbit number होता है n की value जो है 1, 2, 3, 4 कोई भी integer value हो सकती है इसी के साथ साथ electron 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 on nucleus के बीच में जो attraction लगता है वो centrifugal force mv square by rk equal होगा और electron on nucleus का attraction होगा kze into e divided by r square z जो है atomic number है z into e जो होगा वो nucleus का charge हो जाएगा और e जो होगा electron का charge हो जाएगा और radius जो है वो electron की radius से revolve करने वाले circular पात की तो उसका जो force होगा kze d r square हो जाएगा और angular momentum mvr n h upon 2 pi की इको लोगा यह दो relation है इन दोनो relation से हम radius and velocity की value find का सकते हैं तो इन दो important relation है इनको याद रखें बिलकुल और radius, velocity and energy का formula भी हम याद रखने वाले हैं ठीक है तो बच्चों देखेंगे electrons जो होते है photon को absorb करके उपर जा सकते हैं या नीचे आ सकते हैं जैसे कि यह first orbit, second orbit, third orbit, fourth orbit, fifth orbit, sixth orbit, sixth orbit है तो electron अगर fifth orbit में है और वो photon release करेगा तो नीचे आ जाएगा और अगर second orbit में है photon absorbed करेगा तो two, three, four या उपर के orbit में जा सकता है तो electron क्या करता है photon की form में energy absorbed करेगा तो उपर जाएगा और photon की form में energy release करेगा तो नीचे जाएगा ठीक है तो radius की बात करें radius का formula हम derive करेंगे जो दो relation थे उसी से derive किया है और इसकी value जोगी 0.529 n square by z angstrom के equal होगी और एक question है आपके सामने screen पर जरा इसको कर दीजिए तो radius of second bar orbit of hydrogen second bar orbit के लिए निकालना है तो hydrogen के लिए निकालना है कैसे निकालेंगे 0.529 n square by z होता है second orbit है तो n की value 2 हो जाएगी और atomic number hydrogen का 1 हो जाएगा तो radius हो जाएगी 0.529 into 2 square divided by 1 तो that will be equal to 2 point something something आदेगा 2.12 के value ठीक है यहाँ 2.12 लिखा हुआ है तो radius जोगी 2.12 angstrom के बराबर होगी यह formula आपको radius का याँ रखना है energy of electrons की बात की जाए तो energy kinetic energy and potential energy के equal होगी और total energy minus of kinetic energy के equal होगी and total energy potential energy divided by 2k equal भी होगी और energy का formula होगा minus 13.6 z square by n square electron volt per atom ठीक इसको joule में अगर convert करना है तो 1 electron volt is equal to 1.6 into 10 minus 19 joule होता है तो उस relation का use करके आप इसको joule में भी convert कर सकते हैं velocity का भी formula होता है उसको याद रखें electron जो revolve करता है उसकी speed या velocity होती है 2.18 into 10 raise power 6 z by n k equal clear ground state क्या होता है जो सबसे पहली state होती है n equal to 1 उसको ground state बोलेंगे n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4 जोती excited state होती है ionization energy होता है कि electron को infinite पर लेके जाएं और binding energy होता है कि 0, n equal to 1 से लेकर infinite पर लेके जाएं और जब photons release होते हैं जब electron उपर से नीचे आता है नीचे से उपर आता है तो spectrum मिलता है हमें photons का और visible range होती है 400 से 700 nanometer के equal होती है अब देखो ये पूरा spectrum है किस तरीके से मिलता है अगर कोई भी electron 7 से 1 में आ रहा है 6 से 1, 5 से 1 आ रहा है अगर 1 पर पहुंच रहा है वो n equal to 1 पर तो उसको बोला जाएगा Lyman series 2 पर पहुंच रहा है तो bomber series 3 पर पहुंच रहा है तो passion series 4 पर पहुंच रहा है तो bracket series 5 पर पहुंच रहा है hydrogen atom के लिए bomber series की जो first four lines है वो visible range में होती है ठीक है इस चार lines है visible range में होगी और Lyman series की सारी lines ultraviolet reason में होगी bomber series की 4 lines visible में होगी बाकी की नहीं होगी और passion की सारी lines infrared में होगी और bracket की सारी line infrared में होगी और उपर जितने भी series है सबकी lines infrared reason में रहीगी ठीक है तो यह जरूर याद रहे है Lyman, bomber, passion, break and phone and Humphrey series होती है n equal to 1, n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4, n equal to 5 के लिए first line होती है जो इसको बोला जाएगा और last line infinite से 1 के लिए जो line होगी उसको last line बोला जाएगा किसी भी series की first line होती है उस series की उपर वाली orbit से वहां तक की line चीज़े की bomber की बात करें तो bomber होते है n equal to 2 के लिए तो 3 से 2 वाल लाइन जोगी वो bomber series की first line होगी और infinite से 2 वाली जो line होगी वो bomber series की last line होगी ठीक है number of lines निकालने के लिए n2 minus n1 into n2 minus n1 plus 1 divided by 2 का formula यूज करेंगे तो जैसे कि hydrogen का कोई electron था वो 7 से first orbit में आ रहा है तो n2 7 हो जाएगा n1 1 हो जाएगा कितनी lines मिलेंगी है मैं total 21 different lines समय याँ पर मिलेंगी energy कितनी होती है कोई भी electron transition करता है तो उसकी energy का difference हम delta e से निकाल सकते हैं और उसका जो wave number होगा rz square 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square के equal होता है r जो होता है red work constant होता है और उसकी value approximately 1.1 into 10 dash power 7 meter inverse के बराबर होती है ठीक है एक question आपकी screen पर लिखा गया है इसको जराब पढ़े and solve करें तो बामर सीरीस की first line का transition है यहांपर यहांपर झाल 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 आगया आंसर सबका ठीक है तो कैसे किया जाएगा तो वेव नंबर निकालना है बामर सिरीज की हाइडरोजन इस्पेक्टर में फास्ट एमिशन लाइन का तो एंटू से बामर सिरीज होती है की फास्ट लाइन थ्री से टू के इकोल तो वन बाइ यह ने की वेव नंबर हो जाएगा आर जेडिस्क्टर वन अपॉन टू इस्क्टर माइननस वन अपॉन अपॉन रू स्क्का इकोल इसकी बाइलियर हो जाएगी और यह हो जाएगा फाइव बाई है ठीक है इस्वाइज आसन है बहुत आसाल clear तो break की जरुषत I think नहीं है what is light तो both particle and wave होता है what light के पास तो deep रोगली एक नाम के एक scientist है उन्होंने बोला कि light जो है उसके पास particle nature भी होता है and wave nature भी होता है तो आप इसको देख के बोल सकते हैं ओ भाई मुझे मारो ये क्या हो गया particle भी हो गया, wave भी हो गया कैसे होता है deep रोगली ने बोला कि दोनों nature होते हैं deep रोगली के according किसी भी particle के पास wave nature भी होगा और particle nature भी होगा उसकी जो wavelength होगी h upon mv के equal होगी ठीक है h upon mv भी लिख सकते हैं और lambda is equal to h by p भी लिख सकते हैं p मतलब momentum यह डी ब्रोगली की hypothesis थी अब बात करेंगे photoelectric effect की photoelectric effect क्या होता है किसी भी metals के उपर अगर हम photons दालते हैं तो उसके metals के जो electron है वो energy ले ले लेते हैं photon से और वो कहां चले जाते हैं बहार चले जाते हैं मेटल से इसे बोला जाता है photoelectric effect ठीक है photoelectric effect के लिए simple से equation होती है कि जितनी energy का हम photon डालेंगे उसमें से कुछ पार्ट तो absorb हो जाएगा और कुछ पार्ट kinetic energy में convert हो जाएगा जितना पार्ट absorb हो जाता है उसको हम work function बोलते हैं और यह work function हर metal के लिए अलग-अलग value रखता है work function का मतलब है कि minimum इतनी energy तो आपको देनी ही पड़ेगी इसको हम h mu node से represent करते हैं mu node जो होता है उसको characteristic frequency बोला जाता है तो हमने h mu energy का photon डाला तो उसमें से phi energy याने की work function तो absorb हो जाएगा और जो extra energy बचेगी हो kinetic energy में convert हो जाएगी ठीक है और यह work function होता है हर metal के लिए अलग-अलग values रखता है sodium के लिए अलग होगा cesium के लिए अलग होगा और जनरल यह आयनेशिय अनेशिय पर depend करता है अगर आयनेशिय अनेशिय बढ़ती जाएगी तो work function के CB metal के लिए बढ़ता जाता है डीव लोगली की hypothesis हम अल्रेडी देख चुके हैं एक क्योशन है calculate the डीव लोगली wavelength of ball moving with 0 mass 0.1 kg moving with speed of 30 meter per second तो wavelength होती है h upon mv की equal h key value 6.6 into 10-34 mass ball का दिया है 0.1 kg and speed है उसकी 30 meter per second लेमडा हो जाएगा 2.2 into 10-34 और electron का wavelength निकालेंगे तो 2.42 into 10-11 आएगा तो यहां difference देख सकते हैं अगर ball का था तो मैनस 34 आया electron का मैनस 11 आया तो जो बड़े particles होते हैं उनकी wavelength बहुत छोटी होती है तो बड़े particles का wave nature बहुत कमजोर होता है छोटे particles होते हैं electron, proton, neutron उनका wave nature बहुत जादा हो जादा है ठीक है lambda को अगर हम kinetic energy की form में लिखेंगे तो lambda is equal to h divided by root of 2m kinetic energy के equal हो जाएगा electrons के लिए के हम direct lambda को root of 150 divided by v के equal लिख सकते हैं यहां से lambda angustrum में मिल जाएगा ठीक है v potential से अगर हम electron को excite कर दें तो accelerate कर दें तो उसकी kinetic energy होगी वह आ जाएगी और kinetic energy से जो उसकी wavelength आएगी lambda will be equal to root of 150 divided by v potential होगा और lambda यहां से angustrum में आएगा तो एक question है आपके पास g means का इस question को अगर एक बार solve करेंगे तो आपको पता लगेगा किस तरीके से हम इसको find कर सकते हैं सब लोग answer find करें इसका रीता का answer आया है first option विशेश का answer आया है first तो देखे बच्छों यहां पर दिया गया है stream of electrons from heated filamental was passed to charge plate kept at potential V if E and M are charged and mass of electron then the value of lambda h by lambda is h by lambda जो होगा वो किसके को लोगा lambda की value हो जाएगी h divided by root of 2mke और kinetic energy होगा e into V के क्वल हो जाएगा क्योंकि जितनी kinetic energy होती है वो potential energy की होजे से generate होती है potential energy electron की होती है e into V, e मतलब electron का charge है v मतलब उसका potential difference है plates का अगर V potential plates का difference है तो electron को यहां sex relate करेंगे तो यहां sex relate होते होते वो e into V की kinetic energy gain कर लेगा तो यह kinetic energy की जगे हम e into V लिक देंगे तो lambda divided by root of ev जो होगा वो root of 2m ev जो होगा उसका wavelength होगा ठीक है तो h by lambda की value हमसे पूछी गई तो h by lambda जो होगा यहां से root 2m e into V के equal हो जाएगा तो इसके according correct answer हम यहां से निकाल सकते है first answer जो होगा वो correct होगा इसके बाद बात करेंगे Heisenberg uncertainty principle की Heisenberg ने बोला कि कोई भी particle होता है उसकी position and momentum fix नहीं होता uncertainty in position जिसको हम delta x बोलते हैं और uncertainty in momentum जिसको हम delta p बोलते हैं तो delta x into delta p हमेशा h upon 4 pi की equal होते हैं या उससे बड़े होते हैं और अगर h question है मारे पास इसको देखा जाए energy की form में इसको लिखा जाए delta x and delta p वाल एक form को तो delta e into delta t energy और time जो होता है किसी भी particle के लिए greater than h upon 4 pi के equal होता है ठीक है यह momentum and position की form में है और यह energy and time की form में है तो particle की position and momentum कभी भी fix नहीं होता है कुछ ने कुछ uncertainty उसमें हमेशा रहेगी कुछ ने कुछ error उसमें हमेशा रहेगी जो position की error है उसको delta x बोलेंगे जो momentum की uncertainty उसको delta p बोलेंगे जो energy की uncertainty उसको delta e बोलेंगे जो time की uncertainty उसको delta t बोलेंगे ठीक है और delta p को हम m into delta v भी लिख सकते है clear तो यहां question है एक electron है जो 600 meter per second से मूँ कर रहा है accuracy 0.005% है तो इसकी certainty हमें निकालनी है position की तो v delta v की जो value होगी 600 into 0.005 divided by 100 के equal हो जाएगी और delta x जो होगा उसकी जगे हम लिख देंगे h की value हमें यादे 4 into pi लिख देंगे mass हम electron का लिख देंगे और delta v की जगे हम 0.03 लिख देंगे तो delta x की जो value होगी 1.92 into 10 10-3 meter के equal हो जाएगा ठीक है तो simple type के questions इससे पूछी जाते हैं only formula best ठीक है किसी को कोई doubt है इसमें तो पूछ लीजिए अब बात करेंगे quantum mechanical model की तो quantum mechanical model क्या बोलता है कि कि किसी भी atom में ऐसा reason जहां पर electron के मिलने की probability ज्यादा है maximum है उसको orbital बोला जाता है और electron की location या electron का address बताने के लिए हम 4 quantum numbers का use करते हैं दोस quantum numbers साल कॉल्ड प्रिंसिपल एजी मुथेल magnetic and spin quantum numbers तो प्रिंसिपल quantum numbers जो है वो energy level को रिप्रेजेंट करता है से लेकर n-1 तक हो सकती है और यह एजी मुथेल quantum number किसी भी electron का जो मिलने की probability है उसके कितने chances है कितने orientation है उससे related होता है कैसे related होता है वो magnetic moments से हम निकालेंगे magnetic moments छो होता है minus L2 plus L टक values रखता है अगर किसी electron के लिए L की value 3 है तो मैंनस 3,3 ,2 , dadu , spin को रिप्रेजन करता है कि वो clockwise रिप्रेजन कर रहा है या anti-clockwise plus 1 by 2 या minus 1 by 2 जो होती है वो इसकी values हो सकती है तो आप देख सकते हैं अगर L की value 0 होगी तो MB 0 हो जाएगा possible orientation 1 ही होगी तो 1 ही orbital रहेगा यह S orbital के लिए होता है P orbital के लिए L की value 1 होती है M जोगा plus 1 0 and minus 1 हो जाएगा तीन orientation मिलेंगे PX, PY and PZ ठीक है तो P sub shell के अंदर 3 orbital होता है D के लिए L की value 2 होती है माई plus 2, 1, 0, minus 1, minus 2 5 different values मिलेंगी 5 orbitals होते हैं D के एक sub shell में और F के लिए 3 होती है तो 7 orbitals मिलेंगे F के एक sub shell में Radial probability distribution जो होता है R square into 4 pi R square dr के बराबर होता है किसी भी electron का जो function है, wave function है उसको दो part में हम device कर सकते है R and 5 की form में R जो होता है वो उसके radial function को represent करता है और 5 जो होता है वो angular function को represent करता है ठीक है तो अगर size square versus R का graph बनाए 1s orbital के लिए तो ऐसा होगा और 4 pi R square size square का बनाए तो 1s के लिए इस तरीके का होगा size square को हम यहाँ पर देख सकते हैं size square को probability density बोला जाएगा और size square into R square को probability बोला जाएगा ठीक है तो यह probability density का graph है और वो probability का graph है 1s orbital के लिए यह 2s orbital के लिए probability का graph है notes जो होते हैं वो क्या होते हैं वो होता है notes का मतलब होता है कि कहां पर wave function 0 हो गया और जहां पर wave function 0 हो जाएगा वहाँ पर electron के मिलने की probability 0 होगी तो radial notes जहां होंगे वहाँ r वाला function 0 हो जाएगा और angular notes होंगे वहाँ पर 5 वाला function 0 हो जाएगा number of radial notes n-l-1 के equal होते हैं और number of angular notes l के equal होते हैं total notes जहोंगे वह total notes जहोंगे इन दोनों को add कर देंगे n-l-1 plus l अदरल टोटल notes n-1 के equal होते हैं ठीक है तो electrons को जब हम fill करते हैं तो police exclusion principle आफवाव rule हमें follow करना होता है police exclusion principle बोलता है कि किसी भी electron के चारो quantum numbers सेम नहीं हो सकते और above rule बोलता है कि electrons जो है वो lower energy के बाद higher energy में fill किये जाते हैं मतलब energy के increasing order में fill किये जाते हैं energy के increasing order जो है n-plus l रूल से निकाला जाता है n-plus l की value जादा होती है तो energy बढ़ती जाती है अगर n-plus l की value दो orbitals के लिए same हो गई तो फिर उनके लिए n से compare किया जाएगा जिसका n छोटा उसके energy कम ठीक है हुन्स rule of multiplicity बोलता है कि किसी भी orbital में जब हम electron बढ़ते हैं किसी भी sub shell में जब electron बढ़ते हैं तो एक एक electron हर orbital में जाएगा उसके बाद उसकी pairing हम करवाना start करते हैं ठीक है ठीक है एक्षेंज energy क्या होती है अगर electron unpaired है तो वह exchange कर सकते हैं अपनी spin का तो उसकी कितनी एक्षेंज कर सकते हैं वह n equal to number of exchange is equal to n into n minus 1 by 2 के equal होगा n जो होते हैं वह number of unpaired electron होते हैं तो 3 unpaired electron है तो कितने type के spin हो सकते हैं 3 into 3 minus 1 divided by 2 के equal जितनी ज्यादा एक्षेंज energy होती है उतनी ज्यादा atom की stability बढ़ती जाती है ठीक है electronic configuration कैसे लिखा लाता है यहां shell number लिखा जाता है यहां shell का नाम होता है और उपर कितने electron से उसमें वह लिखा जाता है ठीक है और magnetic moment जो होता है किसी भी atom का root of n into n plus 2 के equal होता है और n जो होगा वो यहां पर number of unpaired electron के बराबर होता है तो एक question आपके सामने है it has keys but no locks it has space but no room you can enter you can enter but can't go inside what is it है तो सब लोग अंसर कर रहे हैं कि कीबोर्ट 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 तो क्या ऐंसर होगा इसका करेक्ट आनसर होगा कीबोर्ड सब्सक्राइब करना ना भूलें चेनल को । नर्च येटेडर करेंगे इस ब्लोग एप्लोग में क्या देखते हैं, डाउन द ग्रॉप साइज इंक्रीज होटी है, डाउन देटा ग्रूप हाइड्रेशन एनरजी डिक्रीज होती है जितना छोटा एटम होगा उतकी हाइड्रेशन इनरजी उतनी ज्यादा होती है लीथियम को ऑक्सीजन से रिक करवाएंगे पर उक्साइड बनाएगा इंपोर्टेंट है ध्यान रखें और बाकी मेटल्स को अगर ऑ alkaline metals को ammonia में डालेंगे तो ammonia के साथ वो एक solution बनाएंगे special जिसमें होंगे ammoniaated metal होगी और ammoniaated electrons होंगे ammoniaated electrons की वेज़े से solution paramagnetic होता है electricity conduct करता है और यहाँ पर इसका जो color होगा वो blue color का होता है अगर lithium nitrate को heat करेंगे तो li2o and no2 gas मिलती है और sodium nitrate को heat करते हैं तो na no2 and o2 gas मिलती है इस बात को इशेज ज्यान रखें lithium nitrate से no2 gas निकलती है sodium nitrate से नहीं निकलती है ठीक है sodium carbonate की preparation कैसे की जाती है solvay process से पहले calcium carbonate को heat करेंगे calcium carbonate calcium oxide मिलेगा फिर ammonia को co2 से रिएक करवाएंगे ammonium bicarbonate मिल जाएगा ammonium bicarbonate को nscl से रिएक करवाएंगे ammonium chloride and na co3 मिल जाएगा na co3 को हम crystallize करेंगे तो na2 co3 में मिल जाएगा ठीक है sodium hydroxide की preparation कैसे की जाती है पहले sodium metal बनाया जाएगा जिंक के साथ electrolysis करके और फिर उसको इस्टो से रिएक करके sodium hydroxide बनाया जाएगा alkaline earth metal के लिए reactivity with airs देखें तो beryllium जो होता है nitrogen oxygen से और nitrogen के mixture मतलब airs से रिए करके barium oxide beryllium oxide and beryllium nitride बनाता है bcl2 lithium aluminium hydride से रिए करके b eh2 licl and alcl3 बना लेता है beryllium chloride जो होता है वो chain structure होता है solid state में और vapors में वो dimers में convert हो जाता है और ज्यादा heat करेंगे उसको तो वो monomer में convert हो जाएगा ठीक है calcium hydroxide slagged lime होता है calcium oxide को अगर water में डालते हैं तो calcium hydroxide मिल जाता है उसको हम slagged lime बोलते हैं ठीक है calcium sulphate होता है जिसको हम plaster of paris बोलते हैं और इसका formula होता है calcium sulphate dot half s2 हो और कैसे इसकी preparation की जाती है इस हमेहाइडरेट of calcium sulphate it is obtained जिप्सम calcium sulphate dot two s2 जिप्सम होता है calcium sulphate dot two s2 इसको heat किया जाता है तो plaster of paris मिल जाता है जिसको हम calcium sulphate dot half s2 बोलते हैं ठीक है तो यह हमारा s block chapter हो चुका है बाकी की चीज़े अगर हम कल करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा कितने students पीव लोग को बाद में shift करना चाते हैं फड़ा बड़ बताएं क्योंकि आज time काफी ज्यादा हो चुका है कुछ लोग बूख लग रही है कुछ लोग बोल रहें मम्मी बुला रही है कुछ लोगों के whatsapp chatting करनी है मेसेज आ रहा है कुछ लोगों को ठीक है कितने लोग चाते हैं कि हम इसको पीव लेप को बाद की classes के लिए shift कर दें ठीक है ठीक है ओके तो maximum 99% जनता बोल रही है बाद में उसको shift कर दिया जाए तो पीव लोग को हम later के लिए shift कर रहे है कल की class 10 बजे से होगी smr में तो 10 बजे आना है सुबह morning में 10 बजे पहुचना है ठीक है 10 से 1 चलेगी और 5 से 8 चलेगी smr class कल से ओके पक्का are you sure सबको time याद हो गया 10 से 1 5 से 8 from tomorrow smr का timing change हो चुका है ओके बच्चों thank you very much तो बाकी की जो चीजे है एस ब्लोक पी बचा हुआ है पी ब्लोक बचा हुआ है एस ब्लोक का जो पार्ट हमने आज पड़ा है अगर आपको रिवाइस करना है तो लास में के एक्चर अलालक से लेक्चर रखेंगे जब पूरी smr खतम हो जाएगी उसक कभी हुआ नहीं है एस ब्लोक हो चुका है लेकिन उसको फिर से कर लेंगे ठीक है ओके एस ब्लोक को हम फिर से कर लेंगे जब smr complete हो जाएगी उसके बाद एक और lecture लगा के और environmental chemistry को भी हम तभी complete करेंगे environmental chemistry एस ब्लोक और पी ब्लोक को हम सबसे लास्ट में करेंगे ओके बच्चों थैंक यू वेरी मुच शी यू इन दे नेक्स क्लास एस ब्लोक को फिर से complete किया जाएगा ठीक है एस ब्लोक पी ब्लोक एंड एंवार्मेंटल केमिस्ट्री को हम लास्ट लेक्चर के बात करेंगे okay no problem good good night thank you very much and see you in the next lecture करेंगे